हेलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है बेटे हमारे पास क्लास 12th का यूनिट नंबर 10 का वीडियो नंबर 3। तो बेटे ये 10वीं यूनिट का तीसरा वीडियो है और इससे पहले दो वीडियो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे और नीचे बेटे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और कुछ समय बाद आई बटन में भी लिंक आ जाएगा, जहां आप यूनिट नंबर 10 को पूरा पढ़ सकते हो और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हो, जो एग्जाम में आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। ठीक है बेटे, तो देखते हैं आज का हमारा टारगेट क्या है। बेटे आज हम सीखेंगे haloalkanes का नामकरण करना। जो haloalkanes है हमारा यूनिट नंबर 10, तो उसमें haloalkanes या फिर एल्काइल हैलाइड्स भी आप कह सकते हो, उनका हम नामकरण सीखेंगे, नाम पद्धति सीखेंगे। और उसमें आप बेटे सामान्य पद्धति के बारे में भी आज हम बात करेंगे और IUPAC पद्धति के बारे में भी आज हम बात करेंगे। और उसके बाद बेटे हम करेंगे हमारी जो बुक है NCERT की बुक, उस NCERT की बुक में दिए गए क्वेश्चंस जिनमें IUPAC नाम पूछे गए हैं या सामान्य नाम पूछे गए हैं, उनके बारे में आज क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है बेटे, तो चलो बच्चों जल्दी से आज की पढ़ाई शुरू करते हैं। तो बेटे आज हमें बात करनी है haloalkanes या एल्काइल हैलाइड के नाम लिखने की विधियों के बारे में। इसमें हम बेटे सबसे पहले सीखेंगे सामान्य विधि और फिर सीखेंगे IUPAC विधि। दोनों विधि हम आज बेटे सीखेंगे। पर मैं आपको एक बात बताता हूं कि जिन बच्चों ने इससे पहले दो वीडियो नहीं देख रखे हैं इस यूनिट के, वे उन दो वीडियो को जरूर देख लें, उसके बाद इस वीडियो को देखें यदि उन्हें इस बात को समझना है ढंग से। ठीक है बेटे, तो यहाँ हमने हेडिंग लिखा है haloalkanes या एल्काइल हैलाइड्स का नामकरण। एल्काइल हैलाइड्स या हेलो एल्केन का संकेत होता है RX। तो बेटे नामकरण में मैं सबसे पहले आपको सिखाऊंगा नंबर 1 में सामान्य पद्धति। सामान्य पद्धति ध्यान से समझेंगे सब बच्चे। अब बात आती है कि सर सामान्य पद्धति में नाम किस तरीके से लिखे जाते हैं। तो बेटे सामान्य पद्धति में हम प्रयोग करते हैं नॉर्मल, आइसो, नियो या प्राइमरी। प्राइमरी को 1 डिग्री लिख सकते हैं ना, सेकेंडरी और टर्सरी। ये जितने भी प्रीफिक्स हैं प्रीफिक्स का मतलब होता है पूर्व लग्न। इन पूर्व लग्नों का प्रयोग आप यदि करते हैं नाम लिखने में तो ऐसी पद्धति को हम कहते हैं सामान्य पद्धति। अब मैंने आपको नॉर्मल, आइसो, नियो और प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी ये सारी बातें बेटे मैंने आपको समझा रखी हैं यूनिट नंबर 10 के पहले वीडियो में, और ये है हमारा तीसरा वीडियो। तो यदि आपको इनके बारे में ज्ञान नहीं है तो आप यूनिट नंबर 10 का पहला वीडियो जरूर देख लें एक बार, और दूसरा वीडियो भी देख लें। ठीक है बेटे। अब देखो जरा किस तरह हम प्रयोग करेंगे। जैसे मैं कुछ एग्जाम्पल्स ले रहा आपको समझाने के लिए, ध्यान से देखिए जरा। जैसे मान लो मैंने लिखा है CH3 single bond CH2 single bond CH2 single bond Br। मान लो ये कोई यौगिक है। तो सामान्य पद्धति में आपको नाम लिखना होता है, ध्यान से देखियो, एल्काइल हैलाइड की तरह। किसकी तरह बेटे? Alkyl halide. ध्यान से सुनो, एल्काइल हैलाइड। तो एल्काइल बताओ कितने कार्बन वाला है? एल्काइल है 3 कार्बन वाला। तो 3 कार्बन वाले एल्काइल को हम कहते हैं प्रोपाइल। और हैलाइड में क्या है हमारे पास? ब्रोमाइड। आपको पता है हैलाइड को X से हम लिखते हैं, और ये होता है फ्लोराइड, क्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड, जिसे आप कहते हो 17वें वर्ग के तत्व या हेलोजन, FCl Br I। तो ये प्रोपाइल ब्रोमाइड है। अब यहाँ सवाल ये आता है कि प्रोपाइल किस तरह का प्रोपाइल है? ये नॉर्मल प्रोपाइल है, आइसो प्रोपाइल है या नियो प्रोपाइल है? तो जो सीधी श्रृंखला वाला प्रोपाइल होता है उसे कहते हैं नॉर्मल प्रोपाइल। तो मैं इसका नाम लिखूंगा नॉर्मल प्रोपाइल ब्रोमाइड। क्या लिखूंगा बेटे? Normal propyl bromide. आपको पता होना चाहिए कि नॉर्मल क्यों लिखा है, क्योंकि सीधी श्रृंखला वाले एल्काइल ग्रुप को नॉर्मल कहा जाता है। और प्रोपाइल क्यों कहा है? क्योंकि 3 कार्बन वाले एल्काइल ग्रुप को प्रोपाइल कहा जाता है। ये सारी चीजें मैंने पहली वीडियो में समझा रखी है आपको यूनिट की। और Br कौन सा हैलाइड होता है? ब्रोमाइड। ठीक है बेटे। अच्छा, इस यौगिक को देखो आप, CH3 single bond CH2 single bond CH2 single bond Cl। इस यौगिक को देखो, बताओ ये भी तो सीधी श्रृंखला वाला है, तो इसे भी आप लिखोगे नॉर्मल, और 3 कार्बन है प्रोपाइल, पर हैलाइड की जगह क्या आ जाएगा? क्लोराइड। तो ये है बेटे नॉर्मल प्रोपाइल क्लोराइड। अच्छा, इस यौगिक को देखो ध्यान से, CH3 single bond CH single bond CH3 और यहाँ जुड़ा हुआ है Br। इस यौगिक को देखो भाई, इसमें भी कितने कार्बन हैं? 3। प्रोपाइल ब्रोमाइड है, ये भी प्रोपाइल ब्रोमाइड था और ये भी प्रोपाइल ब्रोमाइड है, पर उसमें तो प्रोपाइल ग्रुप था सीधी श्रृंखला वाला, और इसमें क्या हो रहा है, एक तरफ को ब्रांच निकल रही है। तो मैंने आपको सिखाया था कि जब आपके पास प्रोपाइल है, प्रोपाइल में 3 कार्बन होते हैं, 3 में से एक घटा दो, 2, 2 कार्बन की तो सीधी श्रृंखला होगी, और वो जो बचा हुआ जो घटाया है आपने उसे बनाना पड़ेगा इधर से दूसरे नंबर पे नीचे की तरफ ये। तो ऐसे प्रोपाइल ग्रुप को हम कहते हैं आइसोप्रोपाइल। तो बेटा ये आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड है, ये तो था नॉर्मल प्रोपाइल ब्रोमाइड, और यदि ऐसा आपको ग्रुप मिलता है तो उसे कहते हैं आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड। और एक बात बताऊं बहुत अच्छी बेटे, ये जो ब्रोमीन जिस कार्बन पे जुड़ा हुआ है, यदि आप उस कार्बन को देखोगे तो ये कार्बन सेकेंडरी कार्बन है। कैसा है बेटे? सेकेंडरी, यानी द्वितीयक कार्बन परमाणु है। देखो ये कार्बन 2 कार्बन से जुड़ा हुआ है, इससे भी और इससे भी। तो आप इसे आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड कहने के साथ साथ सेकेंडरी प्रोपाइल ब्रोमाइड भी कह सकते हो। यदि आप कहना चाहते हो तो इसे सेकेंडरी प्रोपाइल ब्रोमाइड भी कह सकते हो। ठीक है बेटे, चलो नंबर 4 अगला देख रहे हैं कंपाउंड, ध्यान से देखिए जरा। हमने लिखा CH3 single bond CH single bond CH3 और यहां जोड़ दिया है Cl। तो इस यौगिक को देखो ध्यान से, देखो 1 2 3 प्रोपाइल क्लोराइड है। क्या है बेटे? Propyl chloride. ये प्रोपाइल ब्रोमाइड था, ये सब प्रोपाइल ही पढ़ रहे हैं हम सब कुछ। पर इसमें आप यदि देखोगे तो देखो 1 2 3 बीच वाले पे जुड़ा हुआ Br, 1 2 3 बीच वाले पे जुड़ा हुआ Cl, ये आइसो ग्रुप है और ये भी आइसो ग्रुप है। देखो 1 2 3 बीच वाले पे Br जुड़ा हुआ और 1 2 3 बीच वाले पे Cl जुड़ा हुआ। तो यदि ये आइसोप्रोपाइल है तो ये भी आइसोप्रोपाइल है। इसकी शकल बदल के यहाँ बना दी, मैंने आपको सारी चीजें समझा रखी हैं इससे पहले वीडियोस में। ठीक है बेटे, तो ये है आइसोप्रोपाइल ग्रुप, इसे आप कहोगे आइसोप्रोपाइल। ये भी आइसोप्रोपाइल था क्योंकि यहाँ भी Cl secondary carbon से अटैच है और यहाँ भी Br secondary carbon से अटैच है। तो मैं इसे कहूंगा आइसोप्रोपाइल, क्या है बेटे? क्लोराइड है ना ये, आइसोप्रोपाइल क्लोराइड या फिर क्लोरीन सेकेंडरी कार्बन से अटैच है तो आप इसे कह सकते हो द्वितीयक propyl chloride, secondary propyl chloride या द्वितीयक प्रोपाइल क्लोराइड कह सकते हो। अच्छा, अगला नंबर देखो आप, इस तरह के क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं बेटे। CH3 single bond CH, नीचे भी CH3 जुड़ा हुआ है और यहाँ जुड़ा हुआ है CH2 और यहाँ जुड़ा हुआ है Cl। आप इस ग्रुप को देखो ध्यान से, इस ग्रुप को बताओ भाई कितने कार्बन हैं? चार, चार में से एक घटा दिया तीन, तीन की सीधी श्रृंखला है और जो घटाया उसे इधर से दूसरे नंबर पे नीचे जोड़ दिया। तो ऐसे ग्रुप को ही तो आइसो कहते हैं। क्या कहते हैं बेटे? आइसो। आइसो और कितने कार्बन हैं? चार, तो आप कहोगे ब्यूटाइल, तो इसका नाम है बेटे आइसो ब्यूटाइल, Cl जुड़ा हुआ है तो क्लोराइड, आइसोब्यूटाइल क्लोराइड, ये इसका नाम है आइसोब्यूटाइल क्लोराइड। अच्छा, इस यौगिक को देखो जरा ध्यान से, CH3 single bond CH और नीचे जुड़ा हुआ है CH3, फिर आगे CH2 है और फिर एक CH2 है और फिर जुड़ा हुआ है Br। मैं आपको एक बात बेटे बिल्कुल स्पष्ट रूप से बताता हूं कि जिन बच्चों ने पहले दो वीडियो देख रखे हैं उन्हें पढ़ने में बहुत मजा आ रहा होगा, और जिन्होंने पहले दो वीडियो नहीं देख रखे हैं उन्हें हो रही होगी बेटे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम। देखो इसमें देखो कि कितने कार्बन हैं, 1 2 3 4 5। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ 5 कार्बन है तो मैंने लिख दिया पेंटाइल, और Br है तो लिख दिया ब्रोमाइड। अब ये बात है कि पेंटाइल ब्रोमाइड, बेटे पेंटाइल तो कई तरह का हो सकता है, नॉर्मल पेंटाइल हो सकता है और बेटे आइसोपेंटाइल हो सकता है और नियोपेंटाइल भी हो सकता है और सेकेंडरी पेंटाइल भी हो सकता है और टर्सरी पेंटाइल भी हो सकता है। तो इनमें से सब में से कौन सा है ये, जब ही तो मैंने यहाँ लिख रखे normal, iso, neo, primary, secondary, tertiary. तो मैंने आपको सिखाया था कि जब भी आइसो होता है तो आइसो की खासियत होती है कि जितने कार्बन परमाणु उनमें से एक घटा के नीचे जोड़ना है। देखो इसमें कितने कार्बन है, 1 2 3 4 5, 5 हैं, 5 में से एक घटाओ 4, 4 की तो सीधी श्रृंखला बन रही, और बेटे जो घटाया है उसे इधर से दूसरे नंबर पे नीचे जोड़ दिया है। तो ये आइसो ग्रुप है, कौन सा है? आइसो। तो यहाँ खाली पेंटाइल ब्रोमाइड लिखोगे तो आपके नंबर पक्का कट जाएंगे। हमें बताना है कि पेंटाइल में कौन सा पेंटाइल है, ये नॉर्मल पेंटाइल है, आइसो पेंटाइल है, नियो पेंटाइल है। ये है बेटे आइसो पेंटाइल। तो छठे नंबर पे हमारा जो यौगिक है उसका नाम हुआ आइसोपेंटाइल ब्रोमाइड। ठीक है, अब सातवें नंबर पे देखो बेटे, सातवें नंबर पे है, ध्यान से देखेंगे CH3 single bond C, ऊपर भी इसके एक CH3 जुड़ा हुआ है और नीचे भी बेटे CH3 जुड़ा हुआ है, और यहाँ जुड़ा हुआ है Br। क्या जुड़ा हुआ है बेटे? Br जुड़ा हुआ है। इसका नाम बताना है हमें क्या होगा। अब देखो यहाँ जो है आपके पास कितने कार्बन हैं, 1 2 3 4, 4 कार्बन। 4 में से 2 घटाओ कितने बचेंगे? 2। 2 कार्बन को तो सीधी श्रृंखला में बना रखा है, 2 कार्बन बन गए। अब जो घटाए गए 2 थे उन्हें इधर से दूसरे नंबर पे ऊपर नीचे जोड़ रखा है। तो जब 2 घटाते हैं तो वो बनता है नियो, और 1 घटा के उसे नीचे जोड़ते हैं तो बनता है आइसो। पर उसकी जो शर्तें हैं वे मैंने वीडियो नंबर 1 में आपको सिखा रखी हैं सारी, क्या क्या शर्तें हैं। तो बेटे ध्यान रखना है कि ये नियो प्रोडक्ट है। क्या है? नियो। और 4 कार्बन है तो ब्यूटाइल, तो इसका नाम होगा नियो ब्यूटाइल, और हेलाइड क्या है? ब्रोमाइड। नियो ब्यूटाइल ब्रोमाइड, ये इसका नाम है बेटे, नियो ब्यूटाइल ब्रोमाइड। पर आप एक बात और नोट कर रहे होंगे कि ये जो Br है, हेलोजन है, वो जिस कार्बन से अटैच है वो कार्बन बेटे टर्सरी कार्बन है, तृतीयक कार्बन परमाणु। देखो 1 2 3 कार्बन से जुड़ा हुआ ना, तो आप इसे 3 डिग्री ब्यूटाइल ब्रोमाइड भी कह सकते हैं। आप इसे कह सकते हैं 3 डिग्री ब्यूटाइल ब्रोमाइड। ठीक है बेटे। अच्छा चलो एक यौगिक का नाम और देख रहे हैं हम, यहां बना दूं नंबर 8 करके। ये है CH3, उसके बाद एक कार्बन है, कार्बन के ऊपर भी CH3 है और नीचे भी CH3 है। उसके बाद यहाँ है बेटे CH2 और फिर जुड़ा हुआ है Cl। अब देखो 1 2 3 4 5, 5 कार्बन है तो पेंटाइल है। आप सीधा इस तरह लिख सकते हो, आप लिख सकते हो पेंटाइल, और हेलाइड में क्या है? क्लोराइड। आप पेंटाइल क्लोराइड लिख सकते हो। पर आप यूं देखो कि 5 में से 2 घटा रखे इन्होंने, 3 तो सीधे हैं और जो 2 घटाए थे कार्बन उन्हें जो है इधर से दूसरे नंबर पे ऊपर नीचे जोड़ दिया। जब ऐसी स्थिति मिलती है ना, जैसे इधर से दूसरे नंबर पे ऊपर नीचे जोड़ दिया, तो इसे कहते हैं नियो। तो ये नियो पेंटाइल ग्रुप है। कौन सा है बेटे? Neo pentyl. तो हम यहाँ लिखेंगे नियो पेंटाइल क्लोराइड। क्या नाम है बेटे इसका? नियो पेंटाइल क्लोराइड इसका नाम है। तो ऐसे हम प्रयोग करते हैं सामान्य पद्धति का। सामान्य पद्धति में आपको सिर्फ एक बात ध्यान रखनी होती है, नॉर्मल, आइसो, नियो।
1 डिग्री, 2 डिग्री, 3 डिग्री, या फिर 1 डिग्री को आप कह सकते हो प्राइमरी या प्राथमिक, 2 डिग्री को आप कह सकते हो सेकेंडरी या द्वितीयक, और 3 डिग्री को आप कह सकते हो टर्सरी या फिर तृतीयक। ठीक है बेटे, तो इस तरीके से सामान्य पद्धति का हमें प्रयोग करना है। अच्छा, जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, फिर IUPAC के बारे में बताऊंगा आपको। ले लिया बेटे स्क्रीनशॉट? ठीक है बेटे, अब हमें बात करनी है IUPAC पद्धति के बारे में कि आपके जो एल्काइल हैलाइड हैं या haloalkanes हैं, उनकी दूसरी जो पद्धति है वो IUPAC पद्धति है, और उसमें नाम किस तरीके से हम लिखते हैं। बस आपको एक बात ध्यान रखनी है कि जब भी किसी RX का नाम IUPAC पद्धति में लिखना होता है तो इस तरीके से लिखते हैं, हेलो एल्केन, ऐसे लिखते हैं बेटे, हेलो एल्केन। मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले जो पद्धति सिखाई है सामान्य पद्धति, सामान्य पद्धति की एक खासियत थी, सामान्य पद्धति, इसकी खासियत ये थी कि इसमें नाम हमने ऐसे लिखा था एल्काइल हैलाइड। तो यदि कहीं आप एल्काइल हैलाइड की तरह नाम लिखते हो तो आपको समझ जाना चाहिए कि आप लिख रहे हो सामान्य पद्धति में, और यदि हेलो एल्केन की तरह नाम लिखते हो तो आपको समझ जाना चाहिए कि आप लिख रहे हो बेटे IUPAC पद्धति में। ठीक है बेटे, ये दो बातें आपको ध्यान रखनी है, बहुत सिंपल है। और एग्जाम में जो आपके नाम पूछा जाएगा वो IUPAC पद्धति में ही पूछा जाएगा। जैसे मैंने लिखा CH3Cl, मान लो हमें CH3Cl का नाम बताना है, तो हेलो और एल्केन, हेलो में क्या है क्लोरो, ये लिख दिया क्लोरो, और एल्केन में एक कार्बन है, एक कार्बन वाले एल्केन को कहते हैं मेथेन। ये सारी बातें आपको सिखाई थी ना बेटे। जैसे मान लो CH3CH2Br दे दिया, इधर लिख दूं नंबर 2, CH3CH2Br, मान लो इसका नाम बताना है, तो हेलो में तो लिखेंगे ब्रोमो, ब्रोमो, और एल्केन में लिखेंगे दो कार्बन वाला एल्केन मीन्स इथेन, तो इसका नाम हो जाएगा ब्रोमो इथेन। क्या नाम हो जाएगा बेटे? Bromo ethane. अब जरा नंबर 3 को देख लियो आप ध्यान से। नंबर 3 पे CH3 single bond CH और यहाँ जुड़ा हुआ है Br और बेटे नीचे जुड़ा हुआ है CH3, ये यौगिक है। अब सामान्य पद्धति में तो आप इसका नाम एकदम बता दोगे, सामान्य पद्धति में आप कहोगे आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड या सेकेंडरी प्रोपाइल ब्रोमाइड, पर बेटे यहाँ हमें IUPAC पद्धति में नाम देना है। और IUPAC पद्धति का नियम सबसे पहला ये होता है कि आप देखते हो सबसे बड़ी श्रृंखला, कार्बन परमाणुओं की सबसे बड़ी श्रृंखला आपको देखनी होती है। तो कार्बन परमाणु ये है हमारे पास, और कार्बन परमाणुओं की श्रृंखला क्या है? ये सबसे बड़ी श्रृंखला है 1 2 3, यही तो है सबसे बड़ी श्रृंखला। तो इसका आप नंबरिंग करोगे 1 2 3, ये कार्बन परमाणुओं की सबसे बड़ी श्रृंखला है। तो दूसरे नंबर पे क्या आ रहा है? ब्रोमो। तो हम लिखेंगे 2 ब्रोमो। भाई पहले तो हेलो ही लिखना है, हेलो में तो ब्रोमो लिखोगे, पर ब्रोमो कौन से नंबर पे है? दूसरे कार्बन पे है। तो हम लिखेंगे 2 ब्रोमो। अब बताओ 3 कार्बन वाले एल्केन को क्या कहते हैं? प्रोपेन। तो इसका नाम है 2 ब्रोमो प्रोपेन। क्या नाम है बेटे? 2 bromo propane. आपको पता चल गया ना क्यों है इसका नाम 2 ब्रोमो प्रोपेन, क्योंकि कार्बन परमाणु की सबसे बड़ी श्रृंखला में 3 कार्बन आ रहे हैं, और जब 3 कार्बन आ रहे हैं बेटे तो 3 कार्बन को तो प्रोपेन ही कहते हैं। क्या कहते हैं बेटे? प्रोपेन। तो इसका नाम हुआ 2 ब्रोमो प्रोपेन। अच्छा, इस यौगिक को देखो जरा नंबर 4 पे जो मैं लिखूंगा, ये दे रखा है CH3 single bond CH2, फिर सिंगल बॉन्ड CH, और यहाँ जुड़ा हुआ है नीचे Cl, और यहाँ जुड़ा हुआ है CH3। अब इस यौगिक को यदि आप देखोगे तो इसमें भी आपको कार्बन की सबसे बड़ी श्रृंखला देखनी है। कार्बन की सबसे बड़ी श्रृंखला यही तो है। अब क्रियात्मक समूह क्लोरो यहाँ लगा हुआ है, नंबरिंग इधर से करेंगे तो 1 2 3 तीसरे नंबर पे आएगा, और इधर से करेंगे 1 2 दूसरे पे आएगा। तो हमें नंबरिंग उस तरफ से करनी चाहिए जिस तरफ से क्रियात्मक समूह नजदीक पड़ते हैं, तो इसलिए हम नंबरिंग राइट साइड से करेंगे। तो दूसरे नंबर पे क्लोरो आया है, आपको पता है पहले हेलो लिखना है फिर एल्केन, तो ये हो जाएगा 2 क्लोरो, 2 क्लोरो, और बेटे कितने कार्बन हैं? 4। 4 को कहते हैं ब्यूट, और एन माने सिंगल बॉन्डेड है, सारे सारे सिंगल बॉन्डेड हैं देखो। तो 2 क्लोरो ब्यूटेन, इसका क्या नाम होगा बेटे? इसका नाम होगा 2 क्लोरो ब्यूटेन। दोनों तरह के नाम एक साथ प्रैक्टिस करेंगे, सामान्य व IUPAC नाम। सामान्य नाम भी पढ़ेंगे और बेटे IUPAC नाम भी पढ़ेंगे, दोनों नाम पढ़ेंगे एक साथ। जैसे मैं आपको कहता हूं नंबर 1 पे सबसे पहले लेते हैं CH3Cl, इसका सामान्य नाम लिखेंगे फिर IUPAC नाम। सामान्य नाम कैसे लिखा जाता है? एल्काइल हैलाइड की तरह। एल्काइल में क्या है? मिथाइल, तो सामान्य नाम हो जाएगा मिथाइल क्लोराइड।
मिथाइल क्लोराइड। ये तो हो गया सामान्य नाम। IUPAC नाम कैसे लिखते हैं? हैलो एल्केन की तरह। हेलो में क्लोरो, तो क्लोरो तो एक लिखोगे आप, और एल्केन में कितने कार्बन हैं? एक कार्बन, तो क्लोरोमीथेन। क्या लिखेंगे बेटे? क्लोरोमीथेन। तो ये तो हुआ सामान्य नाम और वो हुआ IUPAC नाम। इसी तरीके से यदि कोई आपसे पूछता हो CH3 single bond CH2Br, इसका सामान्य नाम बताओ और IUPAC। सामान्य नाम 2 कार्बन इथाइल ब्रोमाइड, सामान्य नाम हो जाएगा इथाइल ब्रोमाइड, और बेटे IUPAC नाम हो जाएगा ब्रोमोइथेन। क्या हो जाएगा? ब्रोमोइथेन। इस तरीके से प्रैक्टिस होनी चाहिए आपको। नंबर 3, ध्यान से समझिए जरा। CH3 single bond CH2 single bond CH2Cl, इसे देखो जरा ध्यान से भाई। सामान्य नाम में तो अब 3 कार्बन है, नॉर्मल आइसो नियो का आपको प्रयोग करना पड़ेगा। 3 कार्बन है और सीधी श्रृंखला में है तो हम कहेंगे नॉर्मल, और 3 कार्बन है तो हम कहेंगे प्रोपाइल, नॉर्मल प्रोपाइल, और क्या है ये? क्लोराइड। तो इसका नाम सामान्य में तो हुआ नॉर्मल प्रोपाइल क्लोराइड। IUPAC में क्या नाम होगा भाई? Cl इस कार्बन पे जुड़ा हुआ है तो नंबरिंग इधर से करो, 1 2 और 3। तो ये हुआ बेटे, हमें पता है हैलो एल्केन, तो क्लोरोप्रोपेन नहीं लिखना है, क्लोरीन कौन से कार्बन पे जुड़ा है वो बताना है, पहले पे जुड़ा है या दूसरे पे जुड़ा है। तो 1 क्लोरोप्रोपेन इसका नाम होगा बेटे 1 क्लोरोप्रोपेन। IUPAC में नाम होगा 1 क्लोरोप्रोपेन। मैं बार बार आपको एक बात सिखा रहा हूं, सामान्य में तो हैलो एल्केन, IUPAC में तो हैलो एल्केन, और सामान्य पद्धति में एल्काइल हैलाइड। इस चीज का ध्यान रखना है, इस नियम को फॉलो करना है। चलो खैर अगला देखो यौगिक। अगला यौगिक है CH3 single bond CH single bond CH3 और यहाँ जुड़ा हुआ है Cl। आप देखते ही एकदम पहचान लोगे तो आइसोप्रोपाइल ग्रुप है, क्योंकि अभी मैंने बताया, लगातार बता रहा हूं जब से चैप्टर स्टार्ट हुआ है। प्रोपाइल बीच वाले पे कोई जुड़ा हो तो आइसो, तो ये है आइसो प्रोपाइल और क्लोराइड।
ये तो हुआ सामान्य नाम। IUPAC नाम में नंबरिंग करनी पड़ेगी, इधर से करेंगे तब भी Cl दूसरे पे आएगा, इधर से करेंगे तब भी Cl दूसरे पे, तो कहीं से भी नंबरिंग कर दो आप। आप लिखोगे 2 क्लोरोप्रोपेन, यानी कि दूसरे नंबर पे क्लोरो जुड़ा हुआ है। किसके दूसरे नंबर पे बेटे? प्रोपेन के दूसरे नंबर पे। तो IUPAC में इसका नाम हुआ 2 क्लोरोप्रोपेन। चलो इस यौगिक को देखते हैं। ये है CH3 single bond CH2, फिर सिंगल बॉन्ड CH2, फिर उसके बाद फिर सिंगल बॉन्ड CH2। कितने CH2 हैं इसमें? 4, और फिर जुड़ा हुआ है Cl। तो आपको पता चल रहा होगा कि सीधी श्रृंखला को नॉर्मल कहते हैं। 1 2 3 4 5, नॉर्मल 5 है तो पेंटाइल और Cl है तो क्लोराइड। नॉर्मल पेंटाइल क्लोराइड, सामान्य नाम तो होगा बेटे नॉर्मल पेंटाइल क्लोराइड। अब बात आई IUPAC की, तो नंबरिंग इधर से ही तो करूंगा क्योंकि पहले कार्बन पे Cl है। 1 2 3 4 5, तो 1 क्लोरोपेंटेन नाम हो जाएगा IUPAC में 1 क्लोरोपेंटेन, 1 क्लोरोपेंटेन होगा बेटे इसका नाम, ठीक है। चलो इस यौगिक को देखो आप ध्यान से। CH3 single bond CH, यहां जुड़ा हुआ है Cl, फिर यहाँ CH2 है, यहाँ CH2 है और फिर है CH3। बताओ सामान्य नाम। बेटे एक बात ध्यान रखनी है, 1 2 3 4 5, 5 कार्बन है, पर ये नॉर्मल नहीं है। कभी आप नॉर्मल समझो क्योंकि Cl बीच में जुड़ रहा, Cl जिस कार्बन पे जुड़ा है वो सेकेंडरी कार्बन है, इसे आप बिल्कुल भी आइसो नहीं कह सकते हो, आइसोपेंटेन नहीं है, ना तो नॉर्मल पेंटेन है ये, ना तो ये आइसोपेंटेन है, ना तो ये नियोपेंटेन है, क्योंकि नॉर्मल पेंटेन में सारे एक श्रृंखला में होते हैं और सबसे लास्ट वाले पे जुड़ा होता है हेलोजन, यानी कि हेलोजन में हमारा यहाँ क्या है, Cl है, तो नॉर्मल पेंटेन तो है नहीं है बेटे। आइसोपेंटेन ऐसे होता है कि 5 पेंटेन माने 5 कार्बन, 5 में से एक घटाते 4, 4 तो सीधी श्रृंखला में होते और एक जुड़ा होता दूसरे नंबर पे, तो होता आइसोपेंटेन। और बेटे नियोपेंटेन तब होता 5 में से 2 घटा के 3 तो सीधी श्रृंखला में होते और 2 जो आपने घटाए हैं वे पहले कार्बन से दूसरे कार्बन पे एक ऊपर और एक नीचे जुड़ा हुआ होता, तो होता नियोपेंटेन। तो बेटे ना तो ये नॉर्मल पेंटेन है, ना ये आइसोपेंटेन है, ना ये नियोपेंटेन है, तो है क्या ये फिर? ये बेटे यूं देखो, क्लोरीन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो सेकेंडरी कार्बन है या नहीं है, है ना सेकेंडरी कार्बन। तो बेटे ये सेकेंडरी पेंटाइल ग्रुप है, क्या है? Secondary pentyl. तो हम कह सकते हैं इसे सेकेंडरी पेंटाइल क्लोराइड, क्योंकि हमें लिखना है एल्काइल हैलाइड की तरह सामान्य नाम। तो सेकेंडरी को 2 डिग्री लिख दूं, 2 डिग्री पेंटाइल क्लोराइड, ये हुआ इसका सामान्य नाम। अब IUPAC लिखना तो बहुत आसान होता है, IUPAC में तो ज्यादा प्रॉब्लम होती ही नहीं है भाई। नंबरिंग इधर से करूंगा दूसरे नंबर पे है, इधर से करूंगा 1 2 3 4 चौथे पे, तो नंबरिंग उधर से करनी चाहिए जिधर से पास पड़ता हो क्रियात्मक समूह। बताओ कौन से नंबर पे आ रहा है? दूसरे पे, 2 क्लोरोपेंटेन, बहुत सिंपल है। दूसरे नंबर पे जुड़ा हुआ है क्लोरो, किसके? पेंटेन के, 2 क्लोरोपेंटेन, ये इसका IUPAC में नाम होगा। अच्छा जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, आगे की प्रैक्टिस कराऊंगा फिर। ले लिया बेटे स्क्रीनशॉट? ठीक है बेटे। सातवें नंबर पे देखो जरा यौगिक, सातवें नंबर पे CH3, फिर सिंगल बॉन्ड CH, यहाँ जुड़ा हुआ है CH3, फिर CH2, फिर CH2 और फिर जुड़ा हुआ है Cl। इसका नाम सामान्य में बताना है और IUPAC में। आप इस ग्रुप को ध्यान से देखो, इस वाले ग्रुप को बताओ कौन सा एल्काइल है। 1 2 3 4 5 पेंटाइल है। 5 में से एक गया, 4 यहाँ बना रखे और जो एक घटाया है उसे यहाँ नीचे जोड़ रखा, इससे दूसरे कार्बन पे नीचे। तो ऐसा ही तो होता है आइसो ग्रुप। ये है आइसोपेंटाइल क्लोराइड। यदि सामान्य पद्धति की बात करें तो आइसोपेंटाइल क्लोराइड, ये तो हो गया सामान्य पद्धति में नाम। अब देखते हैं IUPAC में इसका नाम क्या होगा। नंबरिंग आप इधर से ही तो करोगे, 1 2 3 और 4, इधर से नंबरिंग करोगे। 1 पे तो क्लोरो है और 3 पे है मिथाइल, 1 क्लोरो 3 मिथाइल। अब देखो एक बात ध्यान रखनी होती है IUPAC में कि आपका जो क्लोरो और मिथाइल है उसमें यूं देखना होता है कि क्लोरो शुरू होता है C से और मिथाइल शुरू होता है M से। तो ABCD जब आप पढ़ते हो या अल्फाबेटिकल ऑर्डर जब आप देखते हो तो क्लोरो का C पहले आता है और मिथाइल का M आता है बाद में ABCD में। तो आपको जो पूर्व लग्न लिखने होते हैं, जैसे क्लोरो और मिथाइल, आप जो ये पूर्व लग्न लिखते हो तो इन्हें आपको लिखना होता है बेटे ABCD के क्रम में या अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। तो मैं लिखूंगा 1 क्लोरो 3 मिथाइल। मैं ऐसे नहीं लिखूंगा, पहले 3 मिथाइल नहीं लिखूंगा और फिर 1 क्लोरो नहीं लिखूंगा। तो आपको ABCD के क्रम में चलना होता है बेटे। तो हम लिखेंगे 1 क्लोरो, पहले नंबर पे तो क्लोरो है और तीसरे नंबर पे मिथाइल है, 3 मिथाइल और कितने कार्बन है टोटल? टोटल कार्बन इस श्रृंखला में कितने हैं? 4। तो 4 को कहते हैं हम ब्यूटेन। इस तरह लिखना है नाम, 1 क्लोरो 3 मिथाइल ब्यूटेन। अब आ जाओ आप नंबर 8, अगले यौगिक पे आ जाओ। ये दे रखा है CH3 single bond C, इसके ऊपर भी एक CH3 है और बेटे नीचे जुड़ा हुआ है Cl, उसके बाद यहाँ जुड़ा हुआ है CH2 और CH2 के बाद जुड़ा हुआ है CH3। इसका नाम बताना है हमें सामान्य पद्धति में। तो सामान्य पद्धति में नाम बताने के लिए आपको इस वाले ग्रुप को देखना होगा, इस वाले ग्रुप को, कि ये ग्रुप कौन सा है, 1 2 3 4 5, पेंटाइल है। पर बेटे ये पेंटाइल जो है ना तो नॉर्मल पेंटाइल है और ना तो ये आइसोपेंटाइल है और ना तो ये नियोपेंटाइल है। क्यों? कुछ बच्चे इसे आइसोपेंटाइल सोच रहे हैं। क्यों सोच रहे हैं? ऐसा सोच रहे हैं कि 5 में से एक गया, 4 तो सीधे हैं और जो हमने घटाया है उसे जोड़ दिया इसके साथ, यानी यहाँ से दूसरे कार्बन के साथ। बेटे ये आइसोपेंटाइल हो सकता था यदि ये हेलोजन यानी क्लोरीन जुड़ा होता है यहाँ लास्ट में, तो ये आइसोपेंटाइल ग्रुप होता। ये आइसोपेंटाइल ग्रुप बिल्कुल भी नहीं है। इसे आप फिर कौन सा पेंटाइल कहोगे? आप यूं देखोगे कि क्लोरीन जिस कार्बन एटम से जुड़ा है वो कार्बन एटम कैसा है, प्राइमरी है, सेकेंडरी या टर्सरी। कार्बन एटम एक कार्बन से, दो कार्बन से, तीन, तीन कार्बन से डायरेक्टली अटैच है, तो इसे आप टर्सरी कार्बन एटम कहोगे, तृतीयक कार्बन परमाणु कहोगे। तो इस पेंटाइल ग्रुप को मैं कहूंगा तृतीयक पेंटाइल ग्रुप या 3 डिग्री पेंटाइल ग्रुप या टर्सरी पेंटाइल ग्रुप। तो ये बेटे टर्सरी पेंटाइल और क्या जुड़ा हुआ है, क्लोराइड, तो इसका सामान्य नाम होगा टर्सरी पेंटाइल क्लोराइड। ठीक है, अब बात आती है IUPAC नाम क्या होगा। बेटे IUPAC नाम में आप देखोगे नंबरिंग तो इधर से ही करोगे, तो इधर से नंबरिंग करोगे 1 2 3 4, दूसरे नंबर पे ही क्लोरो है, दूसरे नंबर पे ही ये ऊपर क्या जुड़ा हुआ है, मिथाइल, तो हम लिखेंगे 2 chloro 2 methyl 2 chloro 2 methyl. कितने कार्बन है चैन में? 4 हैं, butane, 2 chloro 2 methyl butane. आपको पता है ना कि पहले क्लोरो क्यों लिखा है, क्योंकि C पहले आता है ABCD में, M आता है बाद में। ABCD तो आपके याद होगी ना सबके। नंबर 9, अब दे रखा है बेटे हमें CH3, ध्यान से देखना जरा, ये लिख रहा हूं मैं CH3 single bond C, और ऊपर भी CH3 जुड़ा हुआ है और बेटे नीचे भी CH3 जुड़ा हुआ है, और यहाँ है फिर CH2 और यहाँ है Cl। अब कुछ बच्चों ने देखते ही पहचान लिया होगा कौन सा ग्रुप है। देखो इस ग्रुप पे ध्यान दो जरा, क्या है ये, दे रहे ध्यान भाई, 5 है ना, पेंटाइल ग्रुप है, ठीक है। आप सीधा ऐसे लिख सकते हो, ये लिख दिया मैंने पेंटाइल और क्या जुड़ा हुआ है, क्लोराइड। अब सवाल ये आता है कि ये पेंटाइल ग्रुप कौन सा है, नॉर्मल पेंटाइल है, आइसोपेंटाइल है, नियोपेंटाइल है, प्राइमरी पेंटाइल है, सेकेंडरी पेंटाइल है, टर्सरी पेंटाइल है, कौन सा पेंटाइल है? 6 तरह का पेंटाइल होता है। तो आप देखोगे कि 5 पेंटाइल में होते हैं 5 कार्बन, 5 में से 2 गए 3, 3 तो बना रखे सीधे, और जो 2 घटाए हैं उन्हें पहले से दूसरे नंबर पे ऊपर और नीचे जोड़ रखा है, तो ऐसे को तो हम नियो कहते हैं। क्या कहते हैं बेटे? नियो ही तो कहते हैं। तो ये कैसा ग्रुप है? नियो। मैं लिखूंगा नियो पेंटाइल क्लोराइड। अब बात आती है कि इसका IUPAC नाम क्या होगा। तो IUPAC नाम में सबसे बड़ी श्रृंखला 1 2 3 ये बैठेगी, 1 2 3 ये बैठेगी, 1 2 3 ये बैठेगी, 1 2 3। तो आप ऐसी श्रृंखला लोगे जिस श्रृंखला में क्लोरीन भी जरूर आता हो। तो ये श्रृंखला सही है, 1 और यहाँ 2 और यहाँ 3, ठीक है बेटे। तो 1 पे तो आ रहा क्लोरो, मैं लिख दूं यहाँ 1 पे तो आता है क्लोरो, ये लिख दिया 1 क्लोरो, और दूसरे नंबर पे 2 मिथाइल हैं, तो आप इस तरह लिखोगे 2 2 डाई मिथाइल, 2 2 डाई मिथाइल। और श्रृंखला में कार्बन कितने हैं? 1 2 3, 3 कार्बन वाले एल्केन को आप क्या कहोगे? प्रोपेन। तो ये हुआ इसका IUPAC नाम, 1 क्लोरो 2 2 डाई मिथाइल प्रोपेन, ठीक है बेटे। अच्छा चलो अगला यौगिक देख रहे, नंबर 10, ध्यान से समझेंगे सब बच्चे। CH3 single bond CH2, फिर सिंगल बॉन्ड CH और यहाँ जुड़ा हुआ है Cl और फिर CH3, ये यौगिक है। इसका हमें बताना है सामान्य नाम और फिर IUPAC नाम। अब इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं जब ब्रैकेट में इस तरह दिया होता है। इसका पता क्या तरीका है बेटे? ये है CH3 single bond CH2 single bond CH, ये Cl यहाँ जुड़ा हुआ है।
single bond CH3। Bracket में लिखने का मतलब यहाँ जुड़ा हुआ है नीचे। अब बताओ आप यूं बताओ कि ये जो ग्रुप है कितने कार्बन है इस ग्रुप में, इस वाले में 1 2 3 4, ब्यूटाइल है। नॉर्मल ब्यूटाइल तो जब होता है जब ये Cl यहाँ जुड़ा होता है, ठीक है भाई। आइसोब्यूटाइल जब होता है जब 4 में से एक घटाया, 3 सीधे होते और जो घटाया उसे यहाँ जोड़ रखा होता और Cl जुड़ा होता लास्ट में। तो ये नॉर्मल ब्यूटाइल नहीं है, ना ही बेटे ये आइसोब्यूटाइल है और ना ही नियोब्यूटाइल है, ना ही ये प्राइमरी ब्यूटाइल है। पर आप देखो Cl जिस कार्बन से जुड़ा है वो कार्बन सेकेंडरी है, द्वितीयक कार्बन है। देखो 1 और 2, 2 से जुड़ा हुआ है ना ये, इससे और इससे, ये 2 से जुड़ा हुआ है, इससे और इससे। तो ये कार्बन कैसा है जिससे Cl जुड़ा हुआ है, सेकेंडरी कार्बन। जब सेकेंडरी कार्बन है तो सेकेंडरी कार्बन है तो हम इसे लिख सकते हैं, यहां लिख दूं क्या ऊपर नाम, दोनों एक ही तो यौगिक है। 2 डिग्री यानी सेकेंडरी, 4 कार्बन है, ब्यूटाइल, 2 डिग्री ब्यूटाइल और क्लोराइड। ये तो हुआ इसका सामान्य नाम, ये तो इसका सामान्य नाम हुआ 2 डिग्री ब्यूटाइल क्लोराइड। अब बात आती है IUPAC नाम की। नंबरिंग इधर से तो मैं करने का नहीं, इधर से करूंगा। 1 2 3 4, 2 क्लोरो ब्यूटेन। यहां लिख दूं नीचे, चलो यहां लिख रहा 2 क्लोरो ब्यूटेन, ये हुआ इसका IUPAC नाम, 2 क्लोरोब्यूटेन। ठीक है बेटे। अच्छा नंबर 11 पे आ जाओ आप, देखते हैं नंबर 11 पे क्या दे रखा है यौगिक। ये दे रखा है CH3 का होल थ्राइस और फिर कार्बन है, कार्बन के बाद CH2 है और फिर है बेटे Br। इसका नाम बताना है हमें। अब इसका नाम बताने के लिए सबसे पहले इसकी संरचना को समझ के लिखना पड़ेगा। देखो 3 CH3 जुड़े हुए हैं कार्बन पे, तो एक CH3 तो यहाँ जुड़ा हुआ होगा, एक CH3 यहाँ जुड़ा हुआ होगा और एक CH3 यहाँ जुड़ा हुआ होगा। ये तीनों CH3 इस कार्बन पे जुड़े हुए होंगे, ऐसी संरचना होती है। इस कार्बन पे 3 CH3 ऐसे जुड़े होते हैं। और फिर इसके बाद क्या है, CH2, और CH2 पे क्या जुड़ा हुआ है, Br। इनके नाम बताने हैं। अब आप इस यौगिक को, इस ग्रुप को ध्यान से देखो, इस वाले ग्रुप को, 5 है, पेंटाइल है, 5 में से 2 घटा रखे, ऊपर नीचे जोड़ रखे, तो कौन सा है, नियो ही तो है, नियो पेंटाइल ब्रोमाइड। इसका नाम हो जाएगा नियो पेंटाइल ब्रोमाइड। ये तो हुआ इसका सामान्य नाम। अब बात आती है कि इसका IUPAC नाम क्या है। IUPAC नाम बेटे नंबरिंग करोगे यहीं से तो करोगे, 1 2 3, 1 2 और 3। 1 पे ब्रोमो है, 2 2 डाई मिथाइल प्रोपेन, तो ये हो जाएगा 1 ब्रोमो 2,2 डाईमिथाइल, कितने कार्बन थे? प्रोपेन। ये इसका हो गया बेटे IUPAC नाम, 1 ब्रोमो 2,2 डाईमिथाइल प्रोपेन। ठीक है बेटे। अच्छा, एक यौगिक और आ सकता है यहाँ, यहाँ लिख दूं नंबर 12 पे। ये है बेटे CH3 का होल थ्राइस CBr, ये दे रखा। अच्छा, इसकी संरचना तो खोल के लिखनी पड़ेगी हमें। कार्बन है, कार्बन के ऊपर कितने CH3 हैं? 3। इसके आगे लिख दूं, एक CH3 तो ऊपर होगा, एक CH3 इधर होगा और एक CH3 हो जाएगा नीचे। इस कार्बन पे जुड़े हुए हैं ये तीनों CH3 और एक जुड़ा हुआ है इसके ऊपर Br। अब बताओ, कार्बन की सबसे बड़ी श्रृंखला तो ढूंढ लोगे। पहले तो आप मुझे यूं बता दो कि ये ग्रुप कौन सा है। 1 2 3 4, ब्यूटाइल है बेटे, ये ब्यूटाइल है, पर ये नॉर्मल ब्यूटाइल नहीं है, आइसोब्यूटाइल नहीं है और बेटे नियो ब्यूटाइल भी नहीं है। ये बेटे आप यूं देखो कि ब्रोमीन जिस कार्बन पे जुड़ा हुआ है वो कार्बन टर्सरी कार्बन है, तृतीयक कार्बन परमाणु है, क्योंकि 3 कार्बन से जुड़ा हुआ है। तो इसका सामान्य नाम आप लिखोगे ना, इसका सामान्य नाम होगा तृतीयक, कितने कार्बन है? 4, ब्यूटाइल, और ये क्या है? ब्रोमाइड। तो इसका नाम होगा तृतीयक ब्यूटाइल ब्रोमाइड या टर्सरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड। अब बात आती है IUPAC की। तो IUPAC में आपको सबसे बड़ी श्रृंखला देखनी होती है। देखो 1 2 3 1 2 3 1 2 3, किसी भी तरह कर लो आप। तो आप 1 2 3 यानी 3 कार्बन से बड़ी श्रृंखला आपको नहीं मिलेगी, और 3 कार्बन की श्रृंखला है तो नंबरिंग दे दो इस पे 3 के हिसाब से, 1 2 और 3, ऐसे कर दूं मैं। यदि 1 2 3 करता जब भी ठीक था, 1 2 3 करता जब भी ठीक था। हमेशा दूसरे नंबर पे ही ब्रोमो आता और दूसरे नंबर पे ही एल्काइल ग्रुप आता यानी मिथाइल। तो दूसरे पे ही ब्रोमो आ रहा, दूसरे पे ही मिथाइल आ रहा। तो आप लिखोगे 2 bromo 2 methyl 2 bromo 2 methyl, और श्रृंखला में कितने कार्बन है? 3। 3 कार्बन को आप कहते हो प्रोपेन। तो ये हुआ इसका IUPAC नाम, 2 ब्रोमो 2 मिथाइल प्रोपेन। ठीक है बेटे। अच्छा, स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, फिर अगली प्रैक्टिस करेंगे हम। स्क्रीनशॉट लो।
ले लिया बेटे, ठीक है। नंबर 13 पे देखो बेटे कौन सा यौगिक है। नंबर 13 पे है CH2 double bond CH single bond Cl। इसका सामान्य नाम बताना है और फिर बताना है IUPAC नाम। इस ग्रुप के बारे में मैंने आपको सिखा रखा है, इसे कहते हैं विनाइल ग्रुप। ठीक है, तो सामान्य में इसका नाम विनाइल ग्रुप है, तो ये हो जाएगा विनाइल क्लोराइड। ये तो हो गया इसका सामान्य नाम। अब बात आती है IUPAC नाम की। तो बेटे IUPAC नाम होता है हेलो एल्केन की तरह। किसकी तरह? Haloalkane. तो हेलो में तो आपको समझ में आ रहा है कि हेलो में तो क्लोरो है, पर एल्केन तो यहाँ है ही नहीं, यहाँ तो एल्कीन है। और ये जो एल्कीन है वो दो कार्बन वाला है, तो दो कार्बन वाले एल्कीन को क्या कहते हैं? एथीन। दो कार्बन वाले एल्कीन यानी डबल बॉन्डेड हाइड्रोकार्बन, ऐसा जिसमें दो कार्बन हो और डबल बॉन्ड हो, उसे क्या कहते हैं? एथ। तो ये तो क्लोरो हो जाएगा, इसे तो हम लिखेंगे क्लोरो। ठीक है, दो कार्बन है एथ और डबल बॉन्ड है ईन, क्लोरोएथीन। अब यदि आप इस पर नंबरिंग करते हो 1 2 और यहाँ लिखते हो 1 क्लोरोएथीन, तो कुछ लोग उसे भी सही मानते हैं, पर बेटे दो कार्बन पे नंबरिंग की जरूरत नहीं होती है। यदि क्रियात्मक समूह देखो यहाँ, यदि Cl को आप यहाँ जोड़ोगे तब भी तो वो पहले नंबर पे ही रहेगा। Cl को चाहे यहाँ जोड़ दो यहाँ जोड़ दो, हमेशा पहले नंबर पे ही रहेगा, इसलिए मैंने लिखा ही नहीं 1 क्लोरो। और डबल बॉन्ड तो यही बनेगा, इधर से गिनोगे जब भी पहले नंबर पे ही, इधर से गिनोगे जब भी पहले नंबर पे ही। तो Cl और डबल बॉन्ड यानी कि क्लोरो और ईन, ये दोनों ऐसे क्रियात्मक समूह है कि हमेशा पहले नंबर पे ही रहेंगे इस केस में, यानी दो कार्बन पे। इसलिए हमें क्लोरो की पोजीशन नहीं देनी पड़ी 1 क्लोरो, और एथीन यानी कि ईन की भी पोजीशन नहीं देनी पड़ी कि क्या है ये 1 एथीन है, ऐसा लिखने की कोई भी जरूरत नहीं है। अच्छा, इस यौगिक को देखो आप, ये दे रखा है बेटे CH2 double bond CH single bond CH2 और फिर जोड़ रखा है बेटे Cl। अब इस यौगिक को आप देखोगे तो इसमें ये एलाइल ग्रुप है। ये कौन सा ग्रुप है? एलाइल, सिखाया था मैंने, ये क्या है? एलाइल। तो सामान्य नाम हो जाएगा एलाइल क्लोराइड, सामान्य नाम तो ये हो गया। अब बात आती है IUPAC की कि इसका IUPAC नाम क्या होगा। IUPAC नाम के लिए कार्बन की सबसे बड़ी श्रृंखला देखो 1 2 3, नंबरिंग तो इधर से ही करोगे या इधर से करोगे। आपको देखना होता है कि इधर से तो पहले नंबर पे आ रहा है Cl chloro, और इधर से पहले नंबर पे आ रहा है डबल बॉन्ड।
आपको एक बात बताता हूं 11th class की, कि जब डबल बॉन्ड एक तरफ से उसी पोजीशन पे आ रहा हो और Cl एक दूसरी तरफ से उसी पोजीशन पे आ रहा हो, तो जब आप वरीयता श्रेणी या क्रियात्मक समूहों की या फंक्शनल ग्रुप की सीनियरिटी टेबल देखते हो तो उसमें आपको पता चलता है कि डबल बॉन्ड बहुत ज्यादा सीनियर है क्लोरो के मुकाबले। तो नंबरिंग उधर से स्टार्ट करेंगे जिधर से डबल बॉन्ड नजदीक पड़ रहा होगा। पहले नंबर पे डबल बॉन्ड, पहले नंबर पे क्लोरीन। क्लोरीन तो बहुत छोटा है, डबल बॉन्ड बहुत बड़ा है। बड़ा का मतलब कि ये इसकी क्रियाशीलता ज्यादा है इसके मुकाबले, यानी कि ये इन दोनों में जो सीनियर क्रियात्मक समूह होगा या प्रधान क्रियात्मक समूह होगा वो डबल बॉन्ड होगा। तो नंबरिंग आप इधर से करोगे, तो हमने नंबरिंग करी 1 2 3, तो तीसरे पे क्लोरो है और दूसरे पे डबल बॉन्ड है, तीसरे पे क्लोरो और दूसरे पे डबल बॉन्ड। तो हम लिखेंगे 3 क्लोरो 3 क्लोरो, कितने कार्बन है? 3 कार्बन है। प्रॉप, डबल बॉन्ड कौन से नंबर पे? पहले नंबर पे, 1 ईन, ये इसका IUPAC नाम है, 3 क्लोरो प्रॉप 1 ईन। देखो बेटे, कुछ बच्चे इस नाम को पढ़कर बहुत अजीब महसूस कर रहे होंगे, प्रॉब्लम हो रही होगी उन्हें, क्योंकि 11th class में थोड़ा ध्यान से पढ़ाई नहीं कर पाए होंगे आप, पर फिर भी आप देख लो जरा ध्यान से। एक बात बताता हूँ आपको, यहाँ जो मैंने स्टार लगाया है ना, इस स्टार में मैं बहुत इंपॉर्टेंट आपको सूत्र दूंगा, एक फार्मूला दूंगा जो IUPAC नाम लिखने में ब्रह्मास्त्र का काम करेगा और संजीवनी बूटी भी आप इसे कह सकते हो कि संजीवनी बूटी का काम करेगा, क्योंकि बच्चों को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है IUPAC नाम लिखने में। देखो बेटे, जब भी किसी भी यौगिक का IUPAC नाम आपको लिखना हो तो आपको पता है कार्बन परमाणु की श्रृंखला आप चुन लोगे और उस पर नंबरिंग कर दोगे किधर से करनी चाहिए। ये काम तो बच्चे कर देते हैं कि यार कार्बन परमाणु की सबसे बड़ी श्रृंखला ये वाली है और इस पे नंबरिंग किस तरीके से होनी है वो भी बता देते हैं। पर मेन प्रॉब्लम तब आती है जब उसका नाम लिखना होता है कि सर नाम में पहले क्या लिखें, फिर उसके बाद क्या लिखें, फिर क्या लिखें, ये तो समझ में ही नहीं आता सर हमारे। हम कार्बन परमाणु की सबसे बड़ी श्रृंखला भी सिलेक्ट कर लेंगे, हमें पता चल जाएगा कि नंबरिंग किस तरफ से करनी है वो भी हम कर देंगे, पर नाम को लिखना किस क्रम में है। तो जब आप 11th class में थे तो 11th class में IUPAC नाम लिखना जब आप सीख रहे थे तो वहां एक नियम आया था बीच में, नियम नंबर 4 या 5 कौन सा था वो तो उस बात को तो चलो छोड़ो कौन सा नंबर था, वो नियम बहुत काम का था। और सच्चाई तो यह है कि IUPAC पद्धति का पूरे का निचोड़ है ये नियम। यदि ये नियम आपके समझ में आता है तो IUPAC नाम लिखने में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। देखो क्या नियम ये है कि सबसे पहले आपको क्या करना होता है, सबसे पहले सारे पूर्व लग्न लिखने होते हैं।
भाई पूर्व लग्न जितने भी हैं, जैसे हम लिख रहे क्लोरो, लिखा ना हमने क्लोरो, जैसे हम बार बार लिख रहे हैं methyl, 1 chloro 2 methyl propane, इस तरह लिख रहे हैं हम, 2 क्लोरो 4 मिथाइल हेप्टेन, इस तरह लिख रहे हैं हम। तो मतलब कहने की बात यह है कि जितने भी पूर्व लगन है उन्हें लिखो और हमेशा ध्यान रखो कि वे जो पूर्व लगन होने चाहिए वे ABCD के क्रम में लिखे होने चाहिए। सबसे पहले सारे पूर्व लगन लिख लेने चाहिए ABCD के क्रम में, फिर उसके बाद लिख देना चाहिए प्लस का मतलब इसके बाद क्या लिखना है। उसके बाद आपको लिख लेना चाहिए एल्क। एल्क का मतलब जो आपने कार्बन परमाणु की सबसे लंबी श्रृंखला चुनी है उसमें कितने कार्बन परमाणु, उसमें 2 है तो एथ, 3 है तो प्रॉप, 4 है तो ब्यूट और 5 है तो पेंट। तो एल्क लिखना चाहिए। एल्क के बाद फिर आपको लिखना चाहिए ईन, कि उसमें डबल बॉन्ड कहाँ है नंबर के साथ, और फिर लिखना चाहिए आइन, यानी उसमें ट्रिपल बॉन्ड कहाँ है, और फिर लिखना चाहिए प्रधान क्रियात्मक समूह यानी कि मेन फंक्शनल ग्रुप, प्रधान क्रियात्मक समूह जो होता है उसका अनुलग्न यानी सफिक्स। यदि ये नियम आपके समझ में आता है ना, ये नियम आपने याद कर लिया, तो आपको IUPAC पद्धति में नाम लिखने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी, बिल्कुल भी। देखो क्या बताया मैंने, पूर्व लगन लिखने हैं सारे ABCD के क्रम में, मींस अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। फिर कार्बन परमाणु की श्रृंखला में जितने कार्बन हैं उसके अकॉर्डिंग एल्क लिखना है, मैथ है, प्रोब्यूट, जो भी मैंने सिखाया था। फिर लिखना है ईन, यदि कहीं ईन हुआ तो लिखना है, फिर यदि आइन हुआ तो लिखना है, फिर सबसे लास्ट में लिखना है प्रधान क्रियात्मक समूह का अनुलग्न। ठीक है बेटे, इस नियम को फॉलो करेंगे। जैसे ऊपर था हमारे पास, सबसे पहले हमें पता पूर्व लगन इसमें क्लोरो था, तो तीसरे पे क्लोरो, पूर्व लगन लिखना था सबसे पहले, हमने लिख दिया तीसरे पे क्लोरो, लिख दिया पूर्व लगन। फिर पूर्व लगन अकेला ही था, फिर हमें लिखना था एल्क, कार्बन कितने परमाणु है इसमें 3, एल्क लिखा देखो प्रॉप, 3 कार्बन को प्रॉप ही तो कहोगे आप। फिर लिखना है ईन, डबल बॉन्ड कौन से नंबर पे आ रहा, पहले नंबर पे, तो हमने लिख दिया 1 ईन। अब आइन वहां है ही नहीं, ट्रिपल बॉन्ड है ही नहीं, प्रधान क्रियात्मक समूह कोई है ही नहीं, तो इसलिए हमारा नाम यहां से शुरू हुआ और यहां खत्म हो गया। और ऐसा ही होगा इस पूरे चैप्टर में, ऐसा ही होगा कि यहां से नाम शुरू होगा, पूर्व लगन, एल्क और ईन, यहां खत्म हो जाएगा, बस इस तरह के नाम आएंगे इसमें। ये चीज आप ध्यान रख लो बेटे बिल्कुल एकदम। चलो देखते हैं नंबर 15, अगला यौगिक देखते हैं। चलो नंबर 15 पे दे रखा है CH2Cl2, ये दे रखा है CH2Cl2। अब CH2Cl2 से बच्चे कंफ्यूज होते हैं बहुत ज्यादा। देखो क्या है, ये कार्बन है, कार्बन पे 2 हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, ठीक है, और 2 ही जुड़े हुए हैं क्लोरीन, इस तरीके से ये है CH2Cl2। चाहे दोनों हाइड्रोजनों को अलग अलग जोड़ दो।
तो बेटे इसका सामान्य नाम क्या होगा? ये CH2Cl2 में ये एक कार्बन है तो इसका सामान्य नाम तो मिथाइलीन होगा। मिथाइलीन, कितने क्लोराइड हैं? दो क्लोराइड हैं, तो आप इसे वैसे मिथाइलीन लिख दिया, इसका मतलब दो क्लोरीन आने हैं, दो हेलोजन आने हैं, तो मिथाइलीन क्लोराइड आप इसे कह सकते हो। वैसे कुछ लोग इसे मिथाइलीन डाई क्लोराइड कहते हैं। अच्छा, मीथेन डाई क्लोराइड भी आप इसे कह सकते हो, मीथेन डाई क्लोराइड। और मिथाइलीन क्लोराइड कह दिया तो इसका मतलब मीथेन डाई क्लोराइड ही है। अच्छा, IUPAC में क्या होता है? हेलो एल्केन, कितने हेलोजन हैं इसके पास? दो हेलोजन हैं। कौन है, कौन से हेलोजन है? देखो यहाँ लिखा हुआ है, पूर्व लगन लिखने हैं सबसे पहले, दो हेलोजन है। अब इस पे अकेले कार्बन पे क्या नंबरिंग करूं मैं बताऊं? एक तो कार्बन ही है, उस पर तो नंबरिंग करने की जरूरत ही नहीं है, तो आप सीधा लिख दो डाई क्लोरो, ये लिख दिया मैंने डाई क्लोरो, ठीक है, दो क्लोरीन है, पूर्व लगन लगा दिया हमने। एल्क में क्या है? एल्क एक कार्बन है तो मैथ, और उसके बाद ईन, डबल बॉन्ड नहीं है, ट्रिपल बॉन्ड नहीं है, प्रधान क्रियात्मक समूह नहीं है। जब कोई भी चीज नहीं मिलती है तो एन लिख देना चाहिए। तो इसका नाम IUPAC में क्या है? डाइक्लोरोमेथेन। चलो नंबर 16 पे आ जाओ आप। ये दे रखा बेटे CHCl3, बताओ इसका नाम बता दोगे क्या? इसका नाम तो सबको याद है, सामान्य नाम इसका क्या है? क्लोरोफॉर्म, याद है ना सबको? सामान्य नाम इसका क्लोरोफॉर्म होता है, ठीक है। या आप इसे कह सकते हो मीथेन ट्राई क्लोराइड, सामान्य नाम में ही कह सकते हो मीथेन ट्राई क्लोराइड। देखो मैं ऐसा करके लिख दूं इसे, भाई क्लोरोफॉर्म तो इसका सबसे ज्यादा प्रचलित नाम है, और बेटे वैसे सामान्य नाम में इसे मीथेन ट्राई क्लोराइड भी आप कह सकते हो। अब बात आती है IUPAC नाम की, कि इसका IUPAC नाम क्या लिखना है। तो बेटे एक ही तो कार्बन है, एक कार्बन पे तीन क्लोरो हैं, तो इसका नाम हो जाएगा ट्राई क्लोरो, एक कार्बन है तो मीथेन, ट्राई क्लोरोमीथेन, ये इसका क्या नाम है? IUPAC नाम। अच्छा, अगला यौगिक देखो नंबर 17 पे, नंबर 17 पे दे रखा है CHBr3, बताओ बता दोगे क्या? इसका नाम हो जाएगा, जैसे क्लोरोफॉर्म था ये हो जाएगा ब्रोमोफॉर्म, या मीथेन ट्राई ब्रोमाइड लिख सकते हो तो लिख लेना आप, ब्रोमोफॉर्म ज्यादा प्रचलित है। और बेटे ट्राई ब्रोमोमीथेन, जिस तरह IUPAC नाम ट्राई क्लोरोमीथेन है, ये हो जाएगा ट्राई ब्रोमो मीथेन, ये हो गया इसका IUPAC नाम। ठीक है बेटे, अब नंबर 18 पे आ जाओ आप। CCl4, बताओ CCl4 पता है, बहुत प्रचलित है, इसका नाम कार्बन टेट्रा क्लोराइड, बहुत प्रचलित है नाम। ठीक है, अच्छा इसके अलावा जो है आप लिख सकते हो मीथेन टेट्राक्लोराइड, जैसे ये लिखा ना हमने मीथेन ट्राइक्लोराइड, तो मीथेन टेट्राक्लोराइड भी इसका सामान्य नाम हो सकता है, मीथेन टेट्राक्लोराइड, ये भी इसका सामान्य नाम हो सकता है। अब बात आती है IUPAC नाम, यहाँ लिख रहा मैं नीचे, ध्यान रखना आप। इसका IUPAC नाम क्या हो जाएगा, कितने क्लोरो हैं इसके पास, 4, तो इसका नाम हो जाएगा टेट्रा क्लोरो, और एक कार्बन है तो कौन सा एल्केन होगा, मीथेन, टेट्राक्लोरोमीथेन। ये हुआ इसका IUPAC नाम। नंबर 19 का आ जाओ, ध्यान से देखिए जरा। ये है CH3, इसके बाद है CH2, फिर है CH2 और फिर है F। इसके बताने हैं दोनों नाम। भाई आपको पता है नॉर्मल प्रोपाइल फ्लोराइड, क्या नाम है, नॉर्मल प्रोपाइल ग्रुप ही तो है, तो नॉर्मल प्रोपाइल फ्लोराइड, ये तो हो गया इसका सामान्य नाम। नंबरिंग करोगे 1 2 3, पहले नंबर पे फ्लोरो है, 1 फ्लोरो प्रोपेन, इसका नाम हो जाएगा 1 फ्लोरो प्रोपेन, यही तो होगा 1 फ्लोरो प्रोपेन, ये हो गया इसका IUPAC नाम। ठीक है बेटे, अच्छा स्क्रीनशॉट लो। अच्छा अब मैं कुछ एक्सरसाइज के उदाहरण कराऊंगा और कुछ पाठ्य नहीं तो और एक्सरसाइज, स्क्रीनशॉट ले लो, प्रैक्टिस होगी बहुत। ले लिया बेटे स्क्रीनशॉट? ठीक है। देखो बेटे ध्यान से देखना है क्वेश्चन, इस क्वेश्चन से बच्चे बहुत ज्यादा डरते हैं हमेशा, पर क्वेश्चन को मैं बहुत आसान बना दूंगा, ध्यान से समझेंगे सब। देखो क्या कहा है इन्होंने, कहा है C5H11Br अणुसूत्र वाले 8 संरचनात्मक समावयवियों की संरचना बनाइए। IUPAC पद्धति के अनुसार सभी समावयवियों के नाम लिखिए, नाम दीजिए तथा उन्हें प्राथमिक, द्वितीयक व तृतीयक ब्रोमाइडों के रूप में वर्गीकृत कीजिए। तो इन्होंने जो अणुसूत्र दे रखा है उसमें कितने कार्बन हैं, 5 कार्बन हैं और एक उसके ऊपर जो क्रियात्मक समूह हमें जोड़ना है वो Br है। और कितने समावयवी बनाने हैं, 8। बहुत सिंपल काम है, ध्यान से समझेंगे बेटे। आप क्या करोगे, सबसे पहले नंबर 1, 1 2 3 4 5, 5 कार्बन बनाओ। और बेटे नंबर 2 मैं यहां से लिख रहा, देखते रहिए ध्यान से जरा। नंबर 2, 1 2 3 4 5, एक ये बनाए 5 कार्बन। नंबर 3, 1 2 3 4 5। तो ये पांचों मैंने सीधी श्रृंखला वाले 5-5 कार्बनों के 3 संरचनाएं बनाई हैं। अब देखो ये तो थे नॉर्मल, पांचों नॉर्मल यानी सीधी श्रृंखला वाले बना दिए। अब यदि मैं आइसो बनाऊं, 1 2 3 4, यही तो जोड़ूंगा एक कार्बन, ये आइसो बन गया। नंबर 5 पे फिर मैं आइसो बनाऊंगा, 1 2 3 4 और ये जोड़ दिया एक कार्बन, ठीक है बेटे। और फिर मैं आइसो बनाऊंगा, 1 2 3 4, ये जोड़ दिया एक कार्बन। और फिर मैं एक आइसो बनाऊंगा, 1 2 3 4, ये जोड़ दिया एक कार्बन। अच्छा 8 कहे थे ना इन्होंने, 8, हमने तो अभी कितने बनाए हैं, 7, एक और बनाना है। कहाँ बनाऊं इसे, एक और को यहाँ बना दूं। नंबर 8, 1 2 3 4 5, लो ये नियो बना दिया मैंने। अब देखो क्या करना है, ध्यान से समझना सबको, बिल्कुल ध्यान से। आप एक काम करो, इसमें तो BR जोड़ दो, यहाँ ये जोड़ दिया BR, ठीक है, पहले कार्बन पे जोड़ा, इसमें जोड़ दो दूसरे कार्बन पे, यहाँ जोड़ दो, ये जोड़ दिया मैंने BR, ये दूसरे कार्बन पे। इसमें जोड़ दो आप तीसरे कार्बन पे, पहला दूसरा तीसरा, यहाँ जोड़ दो BR, ठीक है। अब इसमें, अब ये आगे आइसो वाले, जैसे ये है ना पहला, इसके पहले कार्बन पे जोड़ दिया, फिर इसके दूसरे कार्बन पे जोड़ दिया, इसके तीसरे कार्बन पे जोड़ दिया, इसके चौथे कार्बन पे जोड़ दिया, यहाँ जोड़ दूं, इधर जोड़ रहा, चलो ये हमारे पे 7 समावयवी तो ये बन गए। अब इसकी बात कर रहे हैं हम, यहाँ देखो हम क्या करेंगे बेटे कि ये जो आपके पास ये जो नियो बनाया था हमने, नियो, इसे थोड़ा सा इधर को बना लूं मैं, नंबर 8 नियो, 1 2 3 4 5। इसके बेटे इस वाले कार्बन पे मैं जोड़ रहा हूं Br। अब देखो ये बन गए हमारे पास सारे के सारे समावयवी, सारे समावयवी बन गए 8। इन्होंने 8 पूछे थे, 8 हमने बना दिए। अब इनका हम नाम कैसे लिखेंगे, पहले तो एक काम कर लो, इनके हाइड्रोजन पूरे कर लो। देखो इस पे कितने हाइड्रोजन जुड़ेंगे बताओ, 2 बॉन्ड बना रखे, 2 जुड़ेंगे, 2, ये तो सिखा रखे हैं आपको हाइड्रोजन जोड़ने, तो यहाँ कोने पे है तो 3, कोने पे है तो 3 हाइड्रोजन जुड़ेंगे, यहाँ 2 जुड़ेंगे, यहाँ 2 जुड़ेंगे, 3 बॉन्ड बना रखे, 1 जुड़ेगा, कोने पे है तो 3 जुड़ेंगे, ये 3 हाइड्रोजन, ये 2 हाइड्रोजन, 1 2 3, 1 हाइड्रोजन, 2 हाइड्रोजन, 3 हाइड्रोजन, 3 हाइड्रोजन, 1 हाइड्रोजन, और ये जो है ना ये नीचे वाला, इस पे भी 3 हाइड्रोजन, क्योंकि कोने पे मानना जाएगा ना ये, इस पे तो 2 जुड़ेंगे, 2 और 1 3 और 1 4। देखो 3 1 2 3, 1 जुड़ेगा, इस पे 3 जुड़ेंगे, 1 जुड़ेगा, इस पे 3 जुड़ेंगे। वैसे आपको पता है हाइड्रोजन इसने तो 4 बना ही रखे, इस पे 3 जोड़ दो, इस पे 2 जोड़ दो, इस पे 3। यदि कहीं मैं गलती कर दूंगा 1 2 तो सही कर लेना आप, उसे सिखा रखा है ना, 1 2 3 और 1 4, इस पे 2 जुड़ेंगे और इस पे 3 जुड़ेंगे। अब देखो ये इस पे तो 3 जुड़ेंगे, इस पे भी 3 जुड़ेंगे, इस पे भी 3 जुड़ेंगे, इस पे तो कोई नहीं जुड़ने का, 4 बॉन्ड पूरे हो रहे, और इस पे जुड़ेंगे 2। ठीक है बेटे, अब ये तो हो गए समावयवी। बिल्कुल आसान है तरीका। मैंने पहले 1 2 3 में सीधी श्रृंखला बनाई और फिर 1 2 3 4 में बनाई मैंने वन साइडेड ब्रांच यानी आइसो जैसा स्ट्रक्चर, और 8वें में बताया नियो स्ट्रक्चर, और फिर मैं इन्हें ब्रोमीन को यानी कि जो क्रियात्मक समूह है इस तरह जोड़ता चला गया, यानी पहला दूसरा तीसरा, और यहाँ फिर पहला, यहाँ क्या करा बेटे, पहला दूसरा तीसरा और चौथा। और नियो पे तो चाहे यहाँ जोड़ दो यहाँ कहीं भी जोड़ दो, एक ही बात है। नियो पेंटेन या नियो पेंटाइल ग्रुप तो ऐसा ही होता है। आप गिन सकते हो, देखो हाइड्रोजन गिनो, कार्बन कितने हैं, 1 2 3 4 है कार्बन, ठीक है, 1 2 3 4 और 1 ये रहा बीच में, 5 कार्बन है, हाइड्रोजन 3 3 9 और 2 11। देखो यहाँ देखो 5 है कार्बन, 11 हाइड्रोजन है, 1 Br है, किसी को भी चेक कर सकते हो आप। अब इन्होंने कहा था कि इनके IUPAC नाम भी लिखने हैं। जब आप IUPAC नाम लिखोगे तो पहले नंबर पे ब्रोमो है, 1 ब्रोमो, और कितने कार्बन है, 1 2 3 4 5, तो इसका नाम हो जाएगा 1 ब्रोमो पेंटेन, यही तो होगा बेटे। इसका नाम बताओ क्या होगा? ये दूसरे नंबर पे आ गया तो इसका नाम हो जाएगा 2 ब्रोमो पेंटेन। और ये बेटे तीसरे नंबर पे आ गया, 1 2 3 1 2 3, किधर से गिन लो, ये हो जाएगा 3 ब्रोमो पेंटेन, यही तो होगा बेटे इसका नाम। और इसमें बताओ, इसमें जो है नंबरिंग जब आप करोगे 1 2 3 4, ब्यूटेन है ये, 1 पे ब्रोमो 3 पे मिथाइल। यहां लिख दो इसका नाम, 1 ब्रोमो 3 मिथाइल, 4 कार्बन है ना श्रृंखला में, butane, 1 bromo 3 methyl butane. इसे देखो जरा, इस वाले को, 1 2 3 4, 2 ब्रोमो 3 मिथाइल, इसका नाम हो जाएगा 2 ब्रोमो 3 मिथाइल, कितने कार्बन है? 4, ब्यूटेन। नीचे लिख दूं ब्यूटेन, ये लिख दिया ब्यूटेन। अच्छा इसे देखो जरा, इस पे तो नंबरिंग इधर से करोगे आप, इधर से ही तो करोगे नंबरिंग, क्योंकि दोनों नजदीक पड़ रहे। 1 2 3 4, 2 bromo 2 methyl butane, 2 bromo, यहाँ हाइफन लगना चाहिए, 2 मिथाइल ब्यूटेन, यही तो होगा इसका नाम। इसे देखो जरा, नंबरिंग इधर से करोगे 1 2 3 4, 1 bromo 2 methyl, 1 bromo 2 methyl, 1 bromo 2 methyl butane, 4 carbon है श्रृंखला में। तो ये अच्छा, इसका भी लिखना है, इसका भी लिखो नाम। नंबरिंग इधर से करोगे 1 2 3, 1 bromo 2 2 dimethyl, 1 bromo 2 2 dimethyl, कितने कार्बन है? 1 2 3, प्रोपेन। इस तरह होते हैं बेटे इनके नाम। और क्या पूछा था इन्होंने, ये बताओ। इन्होंने हमारे से पूछा था कि नाम लिख दो, और यूं भी पूछा था कि प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक में इन्हें बांट दो, यानी कि आपको देखना है कि ब्रोमीन किससे जुड़ा है। यहाँ ब्रोमीन जुड़ा है इस कार्बन से, ये कार्बन एक से जुड़ा है, प्राइमरी कार्बन है, तो इसके ब्रैकेट में लिखूंगा मैं, नीचे लिख दूं, ये तो 1 डिग्री है। और ये ब्रोमीन जिस कार्बन से जुड़ा वो सेकेंडरी कार्बन है, देखो है ना सेकेंडरी कार्बन, तो ये है 2 डिग्री। प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक में इन्होंने बांटने के लिए कहा था ना। ये देखियो, ये ब्रोमीन जिस कार्बन से जुड़ा है ये भी तो सेकेंडरी कार्बन है, सेकेंडरी कार्बन है, तो यहाँ भी लिखूंगा मैं 2 डिग्री। और ये ब्रोमीन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है प्राइमरी कार्बन है, 1 डिग्री लिखूंगा।
अब ये ब्रोमीन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो कार्बन सेकेंडरी कार्बन है, क्योंकि दो कार्बन से डायरेक्ट अटैच है ये वाला कार्बन। तो यहाँ लिखूंगा मैं 2 डिग्री कार्बन। और बेटे इसे देखिए जरा ध्यान से, ये ब्रोमीन जिस कार्बन से अटैच है वो कार्बन 3 कार्बन से डायरेक्टली अटैच है, 1, 2 एंड 3, तो ये टर्सरी कार्बन है। तो यहाँ मैं लिखूंगा 3 डिग्री। और बेटे इसे देखो, ये ब्रोमीन जिस कार्बन से अटैच है वो प्राइमरी कार्बन है, क्योंकि ये केवल एक ही कार्बन से डायरेक्टली अटैच है। तो यहाँ लिखूंगा मैं 1 डिग्री। और ये ब्रोमीन जिस कार्बन से अटैच है वो सिर्फ एक ही कार्बन से अटैच है, तो यहाँ भी मैं लिखूंगा 1 डिग्री। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हो कि ये जो आपका ब्रोमीन ग्रुप है, क्रियात्मक समूह, वो कितने कार्बन से अटैच है। ठीक है बेटे, इस क्वेश्चन को समझ के और करके आना है एग्जाम में, जिस तरह मैंने आपको बताया है। अच्छा, एक काम और करा करो आप, जैसे मैंने ये सारे लिख दिए, इसी तरीके से 8वें नंबर को भी इसके नीचे ही लिखना है आपको अपने नोट्स में। ठीक है बेटे। अच्छा, स्क्रीनशॉट लो जल्दी से आप, फिर अगले क्वेश्चन करा रहा हूँ मैं किताब के। ले लिया बेटे स्क्रीनशॉट? ठीक है। देखो बेटे, अब हमारी किताब का उदाहरण नंबर 2 है और ये बोर्ड पे दिए हुए हैं कुछ कार्बनिक यौगिकों के सूत्र या संरचना, और इनके बताने हैं IUPAC नाम। अब मुझे एक बात बताओ कि ये संरचनाएं देख के किसी को चक्कर तो नहीं आ रहे? कभी किसी को चक्कर आ रहे हो या उल्टी आने का, उल्टी करने का मन कर रहा हो, वोमिटिंग करने का <laughs> ऐसा हो रहा होगा कुछ बच्चों को। बेटे परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। ये जो तुम्हें चक्कर आ रहे हैं, जो उल्टी आ रही है, मन अजीब सा हो रहा है, उसकी दवाई मेरे पास है और मैं इन चक्करों को ठीक करूंगा। आपके जो प्रॉब्लम आपके माइंड में इस क्वेश्चन को देख के आ रही है, उस प्रॉब्लम को मैं दूर करूंगा। ठीक है, ध्यान से देखेंगे सब। तैयार है ना सब? सबसे पहला जो यौगिक हमें दे रखा है, ये यौगिक अजीबो गरीब, इसका हमें बताना है IUPAC नाम। तो ध्यान से देखेंगे पहले यौगिक को, जिससे मैं बाद में आसानी से आपको समझा सकूं और आसानी से आप समझ सको। देखो बेटे, ये CH3 है ना, ये मैंने CH3 लिख दिया, लो ये CH3 है। उसके बाद क्या है, सिंगल बॉन्ड, ये लिख दिया मैंने सिंगल बॉन्ड। सिंगल बॉन्ड पे यहाँ जो कोना है ये, इस पे एक कार्बन ही तो होगा, और इस कार्बन पे क्या जुड़ा हुआ है, हाइड्रोजन। तो यहाँ वाला मैं कार्बन बनाता हूँ और इस पे जोड़ता हूँ ये हाइड्रोजन, ये जोड़ दिया हाइड्रोजन। अब इस कार्बन के बाद क्या है, ये डबल बॉन्ड, ये बना दिया मैंने डबल बॉन्ड। ठीक है बेटे, डबल बॉन्ड के बाद फिर एक कार्बन आया और उस कार्बन पे भी एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, तो यहाँ मैंने बना दिया ये वाला कार्बन और इसके पास भी एक हाइड्रोजन है। फिर उसके बाद क्या है, सिंगल बॉन्ड, ये बना दिया सिंगल बॉन्ड। और बेटे सिंगल बॉन्ड के बाद फिर एक कार्बन है, ये लिख दिया कार्बन, और उसके पास भी एक हाइड्रोजन है, ये लिख दिया H, और उसके पास एक Br भी है, ये लिख दिया Br, यहाँ लिख दूं या ऊपर लिख दूं, ये Br लिख दिया मैंने, लो ऊपर, ये Br है इसके पास।
और उसके बाद यहां से आगे चल के है एक CH3 single bond से जुड़ा हुआ, ये जोड़ दिया CH3। अब बताओ कुछ सही हुई क्या तबीयत? मैंने आपको बताया CH3 ये बना दिया, सिंगल बॉन्ड ये बना दिया, फिर एक कार्बन के पास H ये बना दिया, फिर इस कार्बन से आगे डबल बॉन्ड ये बना दिया, फिर कार्बन के पास H ये बना दिया, फिर सिंगल बॉन्ड ये बना दिया, फिर ये C के पास H ये बना दिया, उसके पास इसी कार्बन के पास एक Br है वो बना दिया, ऊपर या नीचे कहीं भी बना सकते हो। इसके बाद एक सिंगल बॉन्ड है बना दिया, और ये CH3 है। अब तो आसान हो गया। अब मुझे ये बताओ, यहां से दूसरे नंबर पे पड़ रहा है Br, क्या पड़ रहा है? 1 2, दूसरे पे ब्रोमो है, इधर से 1 2, दूसरे पे डबल बॉन्ड है। मैंने आपको सिखाया है कि डबल बॉन्ड सीनियर होता है, तो नंबरिंग आप इधर से करोगे 1 2 3 4 और 5। अब बताओ 4 पे तो ब्रोमो है, 4 ब्रोमो, ठीक है, और तो कोई प्रीफिक्स नहीं है, और तो कोई पूर्व लगन नहीं है। 4 ब्रोमो मैंने आपको बताया था, सारे पूर्व लगन लिखो, उसके बाद लिखो एल्क। एल्क कितने कार्बन है? 5, तो हम लिखेंगे यहाँ पेंट। अब लिखेंगे ईन कहाँ है? दूसरे नंबर पे है ईन, ईन माने डबल बॉन्ड, तो ये हो गया इसका IUPAC नाम 4 bromo pent 2 ene, 4 bromo pent 2 ene, इसका IUPAC नाम 4 ब्रोमो पेंट 2 ईन है। ठीक है बेटे, अब इसे देखो जरा ध्यान से देखना है सब बच्चों को। एक कार्बन है, कार्बन के ऊपर दो हाइड्रोजन है, देखो एक तो ये वाला एक ये वाला, ये बना दिया मैंने कार्बन, और कार्बन के ऊपर दो हाइड्रोजन है। फिर क्या है? डबल बॉन्ड, फिर एक कार्बन है, इस कार्बन पे जुड़ा हुआ है एक CH3, ऊपर जोड़ दूं इस CH3 को, ये जोड़ दिया CH3, ये वाला जोड़ा मैंने ऊपर वाला ही। फिर है एक सिंगल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड पे एक कार्बन है जिसके पास एक हाइड्रोजन है, ये बना दिया कार्बन और उसके पास एक हाइड्रोजन, और उसके पास एक Br भी है, देखो ये Br भी तो है इसी कार्बन के पास, और एक सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है CH3, ये सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है CH3। अब बताओ नंबरिंग किधर से करनी? लेफ्ट से पहले नंबर पे डबल बॉन्ड, राइट से दूसरे नंबर पे Br, तो डबल बॉन्ड की तरफ से होगी नंबरिंग 1 2 3 4। कितने कार्बन है बेटे इसमें? इसमें कार्बन है 4, तो इसका नाम हो जाएगा, बताओ 3 पे तो ब्रोमो है, 3 ब्रोमो, दूसरे पे मिथाइल है, ये भी तो क्रियात्मक समूह है, प्रीफिक्स लगेगा इसका भी।
ये तो लगा दिए पूर्व लगन। अब कार्बन कितने मुख्य श्रृंखला में? चार, चार हैं तो ब्यूट, ठीक है, ब्यूट डबल बॉन्ड पहले नंबर पे है ना, 1 ene, but 1 ene, 3 bromo 2 methyl but 1 ene। अब आ जाओ आप नेक्स्ट तीसरे पे आ जाओ, ये CH3 है, ये बना दिया मैंने CH3, फिर एक सिंगल बॉन्ड है, बना दिया सिंगल बॉन्ड, फिर एक कार्बन है और उसके पास एक हाइड्रोजन भी है, ये वाला बना दिया, फिर डबल बॉन्ड है, ये बना दिया डबल बॉन्ड, फिर एक कार्बन है, ये बना दिया कार्बन, कार्बन के ऊपर कौन जुड़ा हुआ है CH3, ये बना दिया, फिर आगे एक सिंगल बॉन्ड है, ये बना दिया, ये वाला बनाया, इस कार्बन के पास एक हाइड्रोजन है, ये बना दिया, और एक Br भी है, ये बना दिया, और बेटे एक सिंगल बॉन्ड से CH3 जुड़ा हुआ है, सिंगल बॉन्ड से CH3 जोड़ दिया। नंबरिंग 1 2 और इधर से 1 2, नंबरिंग इधर से ही होगी क्योंकि यहाँ जो है आप देखोगे कि डबल बॉन्ड ज्यादा सीनियर है, डबल बॉन्ड बेटे सीनियर होता है इसके मुकाबले, तो नंबरिंग दूसरे पे है और इधर से दूसरे पे है, तो डबल बॉन्ड की तरफ से आप नंबरिंग कर दो। कितने कार्बन आए? 5। बताओ, 4 ब्रोमो 3 मिथाइल, यहाँ लिखेंगे इसका नाम 4 ब्रोमो, IUPAC नाम, 4 ब्रोमो 3 मिथाइल। कितने कार्बन हैं? 5। पेंट कौन से नंबर पे आ रहा है? डबल बॉन्ड दूसरे नंबर पे आ रहा, 2 ईन, ये हो गया नाम। तो बेटे इसका नाम हुआ 4 bromo 2 methyl pent 2 ene। अब आ जाओ आप नंबर 4 पे, ये CH3 है, ये बना दिया CH3, फिर सिंगल बॉन्ड है, ये बना दिया सिंगल बॉन्ड, कार्बन के पास एक हाइड्रोजन है, ये बना दिया कार्बन के पास एक हाइड्रोजन, फिर डबल बॉन्ड है, ये बना दिया डबल बॉन्ड, ये कार्बन है, ये बना दिया कार्बन, ऊपर CH3 जुड़ रहा है, ये जोड़ दिया CH3, फिर एक सिंगल बॉन्ड है, ये बना दिया सिंगल बॉन्ड, इस C के पास 2 H हैं तो ये बना दिया CH2 और एक है इसके पास Br, ऊपर जोड़ दो, नीचे जोड़ दो, बराबर में जोड़ दो, आपकी मर्जी है। अब बताओ यहाँ आपको देखना है कि एक तरफ से तो देखो आप इसे, ये पहले नंबर पे ही आ रहा Br, और इधर से दूसरे नंबर पे डबल बॉन्ड आ रहा। तो यदि आप बात करो यहाँ से दूसरे नंबर पे डबल बॉन्ड, इधर से भी तो दूसरे नंबर पे ही है डबल बॉन्ड, तो डबल बॉन्ड इधर से गिनोगे 1 2, इधर से गिनोगे 1 2, तो डबल बॉन्ड पे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है, फर्क तो इन पे पड़ रहा है। देखो ये पहले नंबर पे आ गया और इधर से 1 2 तीसरे पे और चौथे पे बैठ रहे, तो नंबर डबल बॉन्ड का जब कोई प्रभाव पड़ ही नहीं रहा है तो आप उधर से नंबरिंग लो जिधर से सारे क्रियात्मक समूह नजदीक पड़ रहे हो, पास पड़ रहे हो, समीप पड़ रहे हो, तो नंबरिंग इधर से करोगे 1 2 3 4। बताओ ब्रोमो कौन से नंबर पे? पहले नंबर पे 1 ब्रोमो 2 मिथाइल 2 मिथाइल, कितने कार्बन है? 4, ब्यूट, डबल बॉन्ड कौन से नंबर पे? दूसरे पे, 2 ईन, लो ब्यूट 2 ईन, ये हो गया इसका IUPAC नाम। अब आ जाओ, उधर लिख रखा मैंने, देखो यहाँ देखो पांचवें नंबर में इधर लिख दिया ये यौगिक CH3 है, ये लिख दिया मैंने CH3, फिर सिंगल बॉन्ड है, ये लिख दिया सिंगल बॉन्ड, कार्बन के पास एक H है, ये लिख दिया कार्बन के पास एक H, फिर डबल बॉन्ड है, ये लिख दिया डबल बॉन्ड, फिर कार्बन के पास एक H है, ये लिख दिया कार्बन के पास एक H, फिर सिंगल बॉन्ड है, लिख दिया, सिंगल बॉन्ड के बाद एक कार्बन पे दो H है, ये लिख दिया, इस कार्बन पे दो H है ना, और इसी पे जुड़ा हुआ है Br। अब देखो यहाँ ध्यान से, यदि आप इस यौगिक में देखो तो इसमें बेटे यहाँ से पहले नंबर पे ही आ गया Br और दूसरे पे C है, डबल बॉन्ड है, देखो 1 2, इधर से भी दूसरे पे डबल बॉन्ड है, तो आप नंबरिंग इधर से ही तो करोगे, 1 2 3 4। नंबरिंग सिर्फ कार्बन परमाणु पर होती है, इस चीज का भी ध्यान रखना है आपको। कभी आप Br के ऊपर रख दो 1, नंबरिंग सिर्फ कहाँ होती है? कार्बन एटम के ऊपर होती है नंबरिंग। तो बताओ 1 ब्रोमो, यहां लिख दूं नाम 1 ब्रोमो, ठीक है, बस और तो कोई है ही नहीं पूर्व लगन। कितने हैं ये? 4, ब्यूट, फिर तो हाइफन लगाने की जरूरत ही नहीं है, 1 ब्रोमो ब्यूट 2 ईन, तो इसका नाम हुआ बेटे 1 ब्रोमो ब्यूट 2 ईन। अब इसे देखो छठे को, छठे यौगिक को देखो, एक कार्बन पे 2 H, ये लिख दिया मैंने कार्बन के बाद 2 H, फिर डबल बॉन्ड ये लिख दिया, फिर इस कार्बन पे कुछ नहीं है, ऊपर तो एक CH3 है, ये सिंगल बॉन्ड जा रहा आगे, सिंगल बॉन्ड पे CH2 है और एक जुड़ा हुआ है Br। अब बताओ ध्यान से देख के मुझे, यहाँ पहले नंबर पे CH2 है और वहां पहले नंबर पे Br है, साफ समझ में आ रहा होगा आपके, नंबरिंग इधर से होगी 1 2 3। बताओ 2 bromo 2 methyl prop 1 ene, 3 bromo, तीसरे पे ब्रोमो है ना, ये लिख दिया 3 ब्रोमो, दूसरे पे मिथाइल है 2 मिथाइल, 3 कार्बन है तो प्रॉप, और पहले नंबर पे डबल बॉन्ड है 1 ईन, तो इसका नाम हुआ बेटे 3 bromo 2 methyl prop 1 ene. ठीक है बेटे, इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, फिर अगले क्वेश्चन कराऊंगा मैं।
ले लिया बेटे स्क्रीनशॉट, ठीक है। देखो बेटे ये है पाठ्य निहित का पहला क्वेश्चन और इसमें कहा है कि निम्नलिखित यौगिकों की संरचनाएं लिखिए। हमें कुछ यौगिक दे रखे हैं, उनकी संरचनाएं लिखनी है। इसमें जो सबसे पहला यौगिक इन्होंने दिया है वो है बेटे 2 chloro 3 methyl pentane, 2 chloro 3 methyl pentane. ध्यान से समझेंगे सब बच्चे बिल्कुल। बेटे यहाँ सिर्फ आप यूं देखो कि कितने कार्बन हैं। पेंटेन का मतलब कितने कार्बन हैं, 5। आप 5 कार्बन बना लो, 1 2 3 4 5 बना लोगे और इन पे एक हल्की सी नंबरिंग कर दो, 1 2 3 4 5। अब देखो क्या क्या कहा इन्होंने। 2 पे तो क्लोरो है, 2 पे जोड़ दिया हमने क्लोरो, लो जोड़ दिया क्लोरो। 3 पे जोड़ना है मिथाइल, तीसरे पे हमने जोड़ दिया मिथाइल। बस और तो नहीं कुछ भी जोड़ना है आपको। तो इन्होंने कहा है कि 2 पे क्लोरो जोड़ दो, जोड़ दिया। तीसरे पे कहा है मिथाइल जोड़ दो, जोड़ दिया मिथाइल। बस अब तो हाइड्रोजन ही तो पूरे करने हैं और तो सब कुछ है भाई। एक इस पे एक बॉन्ड है तो 3 की कमी 3 हाइड्रोजन, इसने 3 बॉन्ड बना रखे, 1 की कमी 1 हाइड्रोजन, इस पे भी 1 हाइड्रोजन जुड़ेगा, इस पे 2 जुड़ेंगे। आपको पता है कार्बन की संयोजकता कितनी होती है, 4। 4 बॉन्ड इसके पूरे करने हैं। दूसरे नंबर पे जो इन्होंने दिया है यौगिक उसे देखो, इन्होंने कहा है 1 chloro 1 chloro 4 ethyl, 4 है इथाइल, और फिर कह रहे बेटे ये साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेक्सेन। भाई साइक्लोहेक्सेन हमें इसे ही तो देखना है। साइक्लो माने चक्रीय, हेक्सेन माने 6 कार्बन। 6 कार्बन का एक चक्र बना लो। ये बना लिया हमने 6 कार्बन का चक्र, ये बना दिया 6 कार्बन का चक्र, और इसमें नंबरिंग कर दो, अंदर की तरफ कर रहा हूं मैं, 1 2 3 4 5 6। अब जोड़ देंगे 1 क्लोरो, पहले नंबर पे तो क्लोरो जोड़ दिया, 4 पे जोड़ना है इथाइल, चौथे नंबर पे इथाइल जोड़ दिया, इथाइल होता है C2H5। बस बन गया स्ट्रक्चर, और तो कुछ भी नहीं करना था इसमें। अब आ जाओ आप नंबर थर्ड पे। तीसरे नंबर पे क्या कहा है इन्होंने, तीसरे नंबर पे कहा है 4 tertiary butyl, 4 tertiary butyl 3 iodoheptane, 3 iodoheptane।
हेप्टेन। हेप्टेन पे ध्यान दो, हेप्ट माने होता है 7, 7 कार्बन आपको बनाने हैं। 1 2 3 4 5 6 7। हल्की सी नंबरिंग कर दो, 1 2 3 4 5 6 7। इन्होंने कहा 4 पे तो जोड़ना है टेट्रा, ये क्या है टर्सरी, टर्सरी ब्यूटाइल, टर्सरी है बेटे ये, टर्सरी माने तृतीयक, ब्यूटाइल माने कितने कार्बन, 4 कार्बन। तो चौथे नंबर पे तो आपको यही तो चौथा नंबर, ब्यूटाइल का मतलब 1 2 3 4 हो गए 4। भाई हाइड्रोजन तो हम पूरे कर देंगे बाद में, कोई बात नहीं है। देखो 4 कार्बन है और ये वाला कार्बन टर्सरी कार्बन है, तृतीयक कार्बन है। देखो तो टर्सरी ब्यूटाइल, चौथे पे तो टर्सरी ब्यूटाइल, चौथे पे टर्सरी ब्यूटाइल हमने जोड़ दिया। तीसरे पे आइडो कह रहे, तीसरे पे जोड़ना है आई, और हेप्टेन ये है। बस आपको अब हाइड्रोजन पूरे करने हैं। आपको पता है यहाँ 3 जुड़ेंगे, यहाँ 2 जुड़ेंगे, यहाँ 1 जुड़ेगा, यहाँ 1 जुड़ेगा, और यहाँ 2, और यहाँ 2, और यहाँ 3। भाई इस पे भी 3 जुड़ेंगे, इस पे भी 3 हाइड्रोजन जुड़ेंगे, और इस पे भी इधर जोड़ दूं क्या, 3 हाइड्रोजन जुड़ेंगे। इस पे तो कुछ भी नहीं जुड़ने का क्योंकि 4 बॉन्ड इसके पूरे हो रहे हैं। तो ये बन गया आपका 4 टर्सरी ब्यूटाइल 3 आयोडोहेप्टेन। अच्छा नंबर 4 पे देखो क्या दे रखा है इन्होंने। नंबर 4, ये नंबर 2 था, ये नंबर 1 था। 1,4 di bromo but 2 ene, 1,4 di bromo but 2 ene. भाई ब्यूट का मतलब कितने कार्बन है, 4, 1 2 3 4। नंबरिंग कर दो, 1 2 3 4। 1 और 4 पे 2 जोड़ने ब्रोमो, एक तो ब्रोमो यहाँ जुड़ेगा और एक यहाँ जुड़ेगा ब्रोमो, चाहे बराबर में लिख दो आप, चाहे नीचे लिख दो, चाहे ऊपर, एक ही बात है। बस ब्यूट माने 4 कार्बन है, 2 माने दूसरे नंबर पे, ईन माने डबल बॉन्ड है, दूसरे नंबर पे डबल बॉन्ड, यहाँ डबल बॉन्ड बना दो। बस अब आपको हाइड्रोजन पूरे करने हैं। देखो 2 बॉन्ड बना रखे, 2 की कमी है, 3 बॉन्ड बना रखे, 1 की कमी है, 1 की कमी और 2 की कमी, ये बन गया आपका यौगिक। ठीक है बेटे। अच्छा नंबर 5 पे दे रखा है इन्होंने 1 ब्रोमो 4 सेकेंडरी ब्यूटाइल, यहां लिख दूं इधर 1 ब्रोमो 4 सेकेंडरी ब्यूटाइल 1 bromo 4 secondary butyl 2 methyl benzene, नीचे लिख दूं बेटे 2 मिथाइल बेंजीन। तो लास्ट में सबसे क्या आया लिखा हुआ, बेंजीन आया ना, तो आपको बेंजीन बनाना है, आप बेंजीन बना लो और नंबरिंग दे दो इसके ऊपर, ये बेंजीन हो जाएगा, नंबरिंग दे दो 1 2 3 4 5 6। अब देख रहे 1 पे तो ब्रोमो है, लो 1 पे ब्रोमो जोड़ दिया। 4 सेकेंडरी ब्यूटाइल, चौथे नंबर पे ब्यूटाइल जोड़ना है सेकेंडरी। आपको पता है ना सेकेंडरी ब्यूटाइल कैसा होता है, ऐसा ही तो होता है सेकेंडरी ब्यूटाइल, पता है ना आपको। देखो 4 कार्बन है और जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो कार्बन सेकेंडरी है। 1 ब्रोमो ठीक है, 4 सेकेंडरी ब्यूटाइल ठीक है, 2 मिथाइल, दूसरे नंबर पे मिथाइल है CH3 benzene. अब आप सिर्फ हाइड्रोजन यहाँ के पूरे कर दो, ये तो 3 होते हैं यहाँ, यहाँ 2 और यहाँ 1 और यहाँ 3, तो बन गया आपका प्रोडक्ट। इस तरीके से बनेगा ये यौगिक। ठीक है बेटे, ये क्वेश्चन पूरा हो गया। आप स्क्रीनशॉट लो, अगला क्वेश्चन कराऊंगा फिर, स्क्रीनशॉट लो, ले लिया बेटे स्क्रीनशॉट, ठीक है बेटे। अब देखते हैं हम अपनी अभ्यास का पहला क्वेश्चन। अभ्यास के पहले क्वेश्चन में दिया है, निम्नलिखित हैलाइड्स के नाम IUPAC में लिखिए तथा उनका वर्गीकरण alkyl, allyl, benzyl, primary, secondary, tertiary, vinyl तथा एराइल हैलाइड्स के रूप में कीजिए। ठीक है, IUPAC नाम लिखने हैं और बताना है कि इनमें से कौन सा है ये। तो नंबर 1 पे इन्होंने क्या दे रखा है, देखो जरा ध्यान से। नंबर 1 पे दे रखा है CH3 whole twice CH और फिर CH है और इस पे जुड़ा हुआ है Cl और फिर है CH3। तो ऐसे सूत्र को देखकर बच्चे बहुत ज्यादा डर जाते हैं। डरने की बेटे बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आपको पता है कि ये कितने CH3 हैं, 2, और किस पे जुड़े हुए हैं, इस कार्बन पे। तो एक तो CH3 मैं बना रहा हूं यहाँ, देखो ये CH3 बना लिया और ये बना लिया CH, एक इस CH पे एक CH3 ये जोड़ दिया, एक नीचे जोड़ देंगे। देखो CH के ऊपर दो CH3 आ गए। अब क्या करेंगे, ये अगला CH बनाया और इसके ऊपर क्या जुड़ा हुआ है, Cl, फिर CH3। अब इसका नाम आप आसानी से लिख दोगे, क्या है बेटे, नंबरिंग आप इधर से दूसरे पे CH3, इधर से दूसरे पे Cl, 1 2 3 4। क्या नाम हो जाएगा बेटे, ये हो जाएगा 2 क्लोरो 3 मिथाइल ब्यूटेन। लिख दूं नाम, नीचे लिख रहा 2 क्लोरो 3 मिथाइल ब्यूटेन। ये तो हो गया इसका IUPAC नाम। अब बात आती है कि ये क्या है। आप देखो Cl किससे जुड़ा हुआ है, इस कार्बन से। तो Cl जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो कार्बन कैसा है, सेकेंडरी कार्बन है ना। देखो ये सेकेंडरी कार्बन है, दो से जुड़ा हुआ है, दो कार्बन से। तो आप इसे कहोगे कि ये सेकेंडरी एल्काइल हैलाइड है। क्या है? Secondary alkyl halide. इन्होंने कहा था ना, इन्होंने कहा था कि उनका वर्गीकरण एल्काइल, एलाइल, बेंजाइल और इन्हें यूं भी बताना कि ये प्राइमरी है, सेकेंडरी या टर्सरी, और विनाइल और एराइल हैलाइड के रूप में करना था। तो इस तरीके से हमारा पहला पार्ट सॉल्व हुआ है। दूसरा पार्ट देखो बेटे, दूसरा पार्ट इन्होंने दिया है CH3, फिर CH2, फिर दिया है CH और ब्रैकेट में CH3, यानी कि ये CH3 इसके ऊपर जुड़ा हुआ है, और फिर दिया है CH और फिर दिया है C2H5 और फिर दिया है Cl, यानी कि ये भी इसके ऊपर है और ये Cl भी इसके ऊपर है। ध्यान से देखना है सब बच्चों को। CH3 बना दूं, ये बना दिया CH3, फिर CH2 बना दूं, सिंगल बॉन्ड CH2, फिर CH बना दिया, और CH के ऊपर ये क्या जुड़ा हुआ है, CH3 यहाँ जोड़ दूं इसे बेटे, फिर CH के ऊपर एक तो Cl है, एक है C2H5। इस C2H5 को खोल के लिखना पड़ेगा जब इसकी असलियत का हमें पता चलेगा कि क्या है ये। देखो C2H5 लिखा है ना मैंने, देखो क्या लिखा है C2H5, क्योंकि यदि आप इसे खोल के नहीं लिखने के तो कार्बन परमाणु की सबसे बड़ी श्रृंखला का ढूंढना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। देखो सबसे बड़ी श्रृंखला ये है, ये देखो 1 2 3 4 5 6, 6 है ना इसमें, और इधर से तीसरे नंबर पे आ रहा Cl और इधर से तीसरे नंबर पे ये आ रहा, तो इन दोनों में तो इसे प्राथमिकता पे रखेंगे हम Cl को। Cl senior है मिथाइल के मुकाबले, तो नंबरिंग यहाँ से करोगे आप 1 2 3 4 5 6। बताओ क्लोरो कौन से नंबर पे आ रहा, तीसरे नंबर पे, तो आप लिखोगे 3 क्लोरो। चौथे पे आ रहा methyl, 4 methyl, 3 chloro 4 methyl, और कितने कार्बन है इसमें, 6, 6 कार्बन है, तो हेक्स एन। तो इसका नाम हुआ बेटे 3 क्लोरो 4 मिथाइल हेक्सेन। अब आप इसमें क्लोरीन को देखो कौन से कार्बन से अटैच है। क्लोरीन जिस कार्बन से अटैच है वो कार्बन दो कार्बन से डायरेक्टली अटैच है, यानी कि सेकेंडरी कार्बन है। तो इसे भी हम क्या कहेंगे, हम इसे भी कहेंगे 2 डिग्री है और एल्काइल हैलाइड है। एल्काइल हैलाइड तो है ही है, एल्काइल हैलाइड तो है ही बेटे, ठीक है। चलो नंबर 3 देखते हैं यहाँ से। नंबर 3, तीसरा यौगिक इन्होंने दे रखा है CH3, इसके बाद CH2, इसके बाद C, फिर दे रखा है CH3 का होल ट्वाइस, और फिर दे रखा है CH2 और इसके ऊपर है I। ध्यान से देखेंगे सब। CH3 ये बना दिया CH3, इसके बाद CH2 बना दिया। कार्बन के पास दो CH3 हैं तो एक तो CH3 आप ऊपर जोड़ दो और एक CH3 जोड़ दो आप नीचे, और बेटे फिर CH2 है और इसके पास है I। तो पक्की बात है नंबरिंग 1 2 3 4 ऐसे ही तो करोगे। पहले पे तो है क्या है, पहले पे आयोडो, तो 1 आयोडो 2,2 डाई मिथाइल ब्यूटेन, ठीक है। यहां लिख दो इसका नाम 1 आयोडो 2,2 डाई मिथाइल, कितने कार्बन थे, 4 कार्बन थे, ब्यूटेन। ये तो हो गया इसका IUPAC नाम। अब बात आती है कि इसमें आयोडीन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है उसे देखो बेटे, आयोडीन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो तो प्राइमरी कार्बन है, एक ही तो कार्बन से अटैच है, तो आप लिख सकते हो 1 डिग्री एल्काइल हैलाइड। क्या है बेटे, 1 डिग्री एल्काइल हैलाइड है। चौथा पार्ट देखो क्या है, पार्ट नंबर 4, यानी कि चौथा भाग इस क्वेश्चन का। इसमें दिया है CH3 का होल थ्राइस, CH3 का होल थ्राइस, फिर कार्बन है, फिर CH2 है, और फिर CH है, और इसके पास जुड़ा हुआ है Br, और फिर है C6H5 यानी बेंजीन रिंग। तो आपको समझना चाहिए कि इस कार्बन पे 3 CH3 हैं, कार्बन के पास 3 CH3 हैं, ऐसे ही तो जुड़ेंगे। एक CH3 आप यहाँ जोड़ दो, एक CH3 आप यहाँ जोड़ दो, एक CH3 यहाँ जोड़ दो, एक कार्बन है, ठीक है, इसके ऊपर ये जुड़ गए। अब CH2 है, CH2 के बाद फिर CH है, CH के ऊपर जुड़ा हुआ है Br, ठीक है बेटे, और इसी के ऊपर जुड़ा हुआ है C6H5 यानी बेंजीन रिंग। ऐसे जोड़ दूंगा बेंजीन रिंग को, या फिर आप PH भी लिख सकते हो, फिनाइल, या तो बेंजीन रिंग बना दो या फिर आप फिनाइल लिख दो। तो यहां से जो है Br इस पे जुड़ा हुआ है, तो 1 2 और 3, 3 से ज्यादा तो 1 2, ये तो 3 और ये 4, 4 मेंबर आए। इसमें बेटे ब्रोमो और मिथाइल 2 हैं और ये है फिनाइल। C6H5 को क्या कहते हो आप, फिनाइल। अब मुझे एक बात बताओ, पहले ब्रोमो लिखूं या मिथाइल लिखूं या फिनाइल? ABCD में पहले तो आता है B, तो पहले ब्रोमो लिखेंगे, फिर लिखेंगे हम मिथाइल और फिर लिखेंगे फिनाइल, क्योंकि P से शुरू होता है ना, KLMNOP, M के बाद आया है P। तो आप सबसे पहले तो 1 ब्रोमो लिखो, ये लिख दिया 1 ब्रोमो और बेटे 3,3 डाईमिथाइल, 3,3 डाईमिथाइल और 1 पे ही क्या है, फिनाइल। कितने कार्बन है, 4। ब्यूट एन। अब मुझे ये बता दो कि हेलोजन जिस कार्बन के ऊपर जुड़ा हुआ है वो कार्बन कैसा है। बेटे यहाँ हेलोजन जिस कार्बन पे जुड़ा हुआ है, यानी Br जिस कार्बन पे जुड़ा हुआ है वो कार्बन दो कार्बन से अटैच है। कितने कार्बन से, दो से। देखो एक तो इधर से और इसमें भी तो कार्बन है। और ये जब बेंजीन रिंग के ऊपर CH या CH2 आ जाता है तो इसे बेंजाइल कहते हैं। क्या कहते हैं, बेंजाइल। तो ये बात पक्की हो गई है कि ये सेकेंडरी है, यानी 2 डिग्री है और बेंजाइल है। तो इसे लिखेंगे हम 2 degree benzyl halide. 2 degree benzyl halide है। क्या है बेटे, 2 डिग्री बेंजाइल हैलाइड। नंबर 5 भी देख लो, चलो आ जाएगा यहाँ नंबर 5। नंबर 5 पे इन्होंने दिया है CH3, उसके बाद है CH, उसके बाद फिर ब्रैकेट में CH3 है, यानी कि ये CH3 इसके ऊपर होगा, फिर CH है और ब्रैकेट में है Br, यानी ये Br इसके ऊपर होगा, और फिर है CH3। इन संरचनाओं को आप सिंपल करके लिख लिया करो, जैसे ये CH3 ये लिख लिया, फिर CH लिख लिया, इसके ऊपर ये CH3 जोड़ दिया, फिर CH लिख लिया, इसके ऊपर ये Br जोड़ दिया और फिर लिख लिया CH3। Simple सी बात है, पता चल रहा होगा आपको नंबरिंग इस तरह होगी, ऐसे ही तो होगी नंबरिंग। देखो उधर से Br दूसरे नंबर पे पड़ रहा है ना। नाम बता दोगे, 2 bromo 3 methyl butane, 2 bromo 3 methyl butane. ये ब्रोमीन जिस कार्बन से जुड़ा है सेकेंडरी कार्बन है, तो आप लिखोगे 2 डिग्री एल्काइल हैलाइड, इस तरह का यौगिक है। 2 डिग्री एल्काइल हैलाइड, इस तरह का यौगिक है ये। ठीक है बेटे, स्क्रीनशॉट लो, अगले पार्ट कराऊंगा इसके फिर। ले लिया बेटे स्क्रीनशॉट, ठीक है। देखो बेटे अब आगे हम नंबर 6 पे, छठे नंबर पे इन्होंने दे रखा है CH3, फिर C दे रखा है, C के ऊपर जुड़े हुए हैं C2H5, दो इथाइल ग्रुप जुड़े हुए हैं, और फिर दे रखा है इन्होंने CH2Br।
इसकी संरचना हमें खोल के लिखनी है। सबसे पहले तो आप इस CH3 को लिख लो, ये लिख लिया हमने CH3, फिर इस कार्बन को लिख लिया, फिर दो हैं C2H5। आप एक काम करोगे, एक तो C2H5 को ऐसे ही लिख लोगे C2H5, और एक को खोल के लिखोगे। वैसे तो चाहे दोनों को ही खोल के लिख लो आप, पर जरूरत नहीं पड़ने वाली दोनों की, क्योंकि किसी एक को ही तो मुख्य श्रृंखला के हिस्से में हम लेंगे। फिर उसके बाद क्या है CH2, और इसके ऊपर क्या जुड़ा हुआ है Br। तो बेटे इसमें क्या करना है, हमें नंबरिंग इधर से करनी है, 1 2 3 4। कितने मेंबर आए? 4। पहले नंबर पे ब्रोमो है, दूसरे नंबर पे क्या है इथाइल है, और दूसरे नंबर पे क्या है मिथाइल है। तो आप क्या करोगे, ABCD के क्रम में जब चलोगे तो 1 पे ब्रोमो, ये लिख दिया 1 ब्रोमो, और बेटे फिर E आता है, दूसरे पे इथाइल, फिर दूसरे पे ही मिथाइल। श्रृंखला में कितने कार्बन हैं? 4। तो ये हो जाएगा 4 कार्बन को आप कहते हो ब्यूटेन। क्या कहते हो? ब्यूटेन। तो ये हो गया 1 bromo 2 ethyl 2 methyl butane. अब आप इस हेलोजन को देखो कौन से कार्बन से अटैच है, प्राइमरी कार्बन से, तो ये हुआ प्राइमरी एल्काइल हैलाइड। क्या हुआ बेटे? Primary alkyl halide. Primary को हम लिख देते हैं 1 डिग्री, तो प्राइमरी कह दो या 1 डिग्री कह दो, एक ही बात है, इससे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अगला यौगिक देखो CH3C, इसके ऊपर है Cl, फिर इसके ऊपर ही C2H5 भी है, और फिर है CH2, और फिर है CH3। इसकी संरचना को खोल के लिखेंगे हम। ये CH3 तो ये लिख दिया, ये कार्बन लिख दिया, उसके ऊपर Cl और नीचे क्या है C2H5 है, तो इसे खोल के लिख दूं, श्रृंखला का हिस्सा बन जाएगा ना। उसके बाद क्या है CH2 और फिर है CH3। अब बताओ, यदि आप नंबरिंग करोगे 1 2 3 4 5, 5 मेंबर, 1 2 3 4, 4 मेंबर, तो 5 मेंबर से करो आप, 1 2 3 4 5 कर लो या 1 2 3 4 5 कर लो, तीसरे नंबर पे ही आएगा क्लोरीन हमेशा। तो 1 2 3 4 5, चाहे इधर से कर लेते, आता तो तीसरे नंबर पे ही। देखो कौन कौन से हैं, एक तो तीसरे पे क्लोरो है, तीसरे पे ही मिथाइल है, तो आप लिखोगे 3 क्लोरो 3 मिथाइल, कितने कार्बन है श्रृंखला में? 5 कार्बन है, पेंटेन। ठीक है बेटे। अच्छा, अब आप इस Cl को देखो, ये Cl जिस कार्बन से अटैच है वो कार्बन टर्सरी नहीं है क्या? 1 2 3, यानी कि ये है 3 डिग्री एल्काइल हैलाइड, यानी कि तृतीयक एल्काइल हैलाइड है। क्या है बेटे? तृतीयक एल्काइल हैलाइड। नंबर 8 देखो, चलो नंबर 8 ये दे रखा है इन्होंने CH3, उसके बाद CH double bond C Cl, फिर CH2 है, और CH2 के बाद फिर CH है, और CH के ऊपर जुड़े हुए हैं दो CH3। संरचना खोल के लिखोगे तो सबसे पहले CH3, फिर सिंगल बॉन्ड CH, फिर डबल बॉन्ड, कार्बन के ऊपर क्लोरीन है, नीचे है CH2, ठीक, सॉरी ऊपर क्लोरीन है, CH2 तो अलग है ना बेटे, कार्बन के ऊपर क्लोरीन जोड़ दिया, इधर ये CH2 है, फिर CH है, इस CH के ऊपर एक CH3 इधर और एक CH3 इधर जोड़ दो आप। अब बताओ आप नंबरिंग किधर से करोगे? <clears throat> इधर से डबल बॉन्ड दूसरे पे, और इधर से तो डबल बॉन्ड दूर पड़ रहा, तो इधर से डबल बॉन्ड जिधर से नजदीक पड़ रहा उधर से नंबरिंग करो। 1 2 3 4 5 6, 3 पे तो क्लोरो है और 5 पे है मिथाइल और दूसरे पे है डबल बॉन्ड। तो तीसरे पे जब क्लोरो है तो आप लिखोगे, इधर लिख दूं ना बेटे, 3 क्लोरो और पांचवें नंबर पे कौन था? मिथाइल। देखो 3 क्लोरो 5 मिथाइल, 6 हैं इसमें कार्बन। हेक्स डबल बॉन्ड बताओ कौन से नंबर पे है? हेक्स 2 ईन दूसरे नंबर पे है, हेक्स 2 ईन। तो डबल बॉन्ड आ रहा है यहाँ बेटे दूसरे नंबर पे, तो इसका नाम हुआ 3 chloro 5 methyl hex 2 ene. अब आप इसमें एक बात देख रहे होंगे कि यहाँ जो है ना डबल बॉन्ड, इस ग्रुप को देखो, अच्छा आप इस ग्रुप को डबल बॉन्ड के ऊपर एकदम जुड़ा हुआ है हेलोजन। जब डबल बॉन्ड के ऊपर हेलोजन जुड़ा होता है तो ऐसे ग्रुप को कहते हैं विनाइल ग्रुप। तो यहाँ जो है ना ये विनाइल है, यहाँ लिख देंगे हम विनाइल, विनाइल हैलाइड लिख दो चलो, क्योंकि हेलोजन ही तो पढ़ रहे हैं हम, विनाइल हैलाइड। अब आ जाओ आप नंबर 9 पे। नंबर 9 देखो क्या दे रखा है। नंबर 9 दे रखा है इन्होंने CH3 और इसके बाद है CH, फिर डबल बॉन्ड है, फिर CH, उसके बाद CR, C है, उसके ऊपर Br है, और फिर है बेटे CH3 का होल ट्वाइस। इस तरह है संरचना बनाओगे आप, CH3 single bond CH double bond CH, ये कार्बन है, कार्बन के ऊपर तो Br ये जोड़ दिया और एक CH3 इधर जोड़ दिया और एक CH3 जोड़ दिया इधर। अब बताओ नंबरिंग किधर से करनी चाहिए? नंबरिंग बेटे उधर से करनी चाहिए जिधर से डबल बॉन्ड नजदीक पड़ता है, इधर से 1 2 3 पे पड़ेगा, 1 2 पे, 1 2 3 4 और 5। एक तो ब्रोमो है, एक है मिथाइल और एक है डबल बॉन्ड। 4 ब्रोमो, 4 ब्रोमो और 4 मिथाइल, 4 पे ही मिथाइल है। कितने कार्बन है? 5। पेंट, डबल बॉन्ड कौन से नंबर पे? 2 ईन। तो इसका नाम हुआ 4 bromo 4 methyl pent 2 ene। ठीक है। अच्छा, इसे देख सकते हो आप ग्रुप को, इस ग्रुप को देखो जरा ध्यान से, इस वाले को। डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड के बाद सिंगल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड के ऊपर जुड़ा हुआ है Br। इस ग्रुप को एलाइल कहते हैं, मैंने बताया है आपको पिछले वीडियोस में। तो इसे मैं कह सकता हूं एलाइल हैलाइड। ये एलाइल हैलाइड है एक तरह का। क्या है बेटे? Allyl halide. अब आ जाओ आप नंबर 10 पे। 10वां देखते हैं क्या दे रखा है इन्होंने क्वेश्चन। 10वें में इन्होंने दिया है P, P माने पैरा है, यहाँ ध्यान रखना है, पैरा क्लोरो C6H4, यानी बेंजीन रिंग के पैरा पोजीशन पे क्लोरो है, और फिर CH2 है, और फिर CH है, और फिर CH3 का होल ट्वाइस है। तो आप क्या करोगे, आप बेंजीन रिंग बनाओगे पहले तो। यहाँ बना दूं बेटे मैं बेंजीन रिंग, ये बना दिया बेंजीन रिंग, यहाँ Cl जोड़ दिया। इसके पैरा पोजीशन तो यही बैठेगी, ऑर्थो मेटा पैरा, आपको पता है ना, ये तो होती है ऑर्थो पोजीशन, ये होती है मेटा पोजीशन, ये होती है पैरा पोजीशन। ये बात ध्यान रखनी है आपको, वैसे आपने 11th में पढ़ रखा है। तो क्लोरोबेंजीन है या जो भी कुछ है, इसके पैरा पोजीशन पे हमें जोड़ना है। क्या जोड़ना है बेटे पैरा पोजीशन पे? हमें जोड़ना है पैरा पोजीशन पे ये CH2, तो CH2 जोड़ दूं, ये जोड़ दिया मैंने CH2, और CH2 के बाद क्या है देखो, CH2 के बाद है CH, ये CH2 यहाँ जोड़ दिया, CH है ये जोड़ दिया CH, और इस CH पे दो CH3 जोड़ने हैं, एक तो यहाँ जोड़ दो और एक जोड़ दो यहाँ। ठीक है बेटे, अब देखो आपको इसका नाम बताना है IUPAC में। सबसे पहले तो आप एक काम कर लो कि इस पे नंबरिंग करो आप 1 2 3 4, 4 पे जुड़ेगा ये पूरा ग्रुप। पर जब ये 4 पे जुड़ेगा तो इसमें भी ब्रांच में से भी ब्रांच निकल रही ना, तो इसकी भी नंबरिंग करनी जरूरी है। इसकी नंबरिंग ऐसा कर लेना 1 2 3, बेंजीन रिंग से नंबरिंग स्टार्ट हुई 1 2 3, 2 मिथाइल प्रोपाइल है ना ये जो ग्रुप है इसका नाम 2 मिथाइल प्रोपाइल है। क्या नाम है इसका? 2 methyl propyl. तो आप मुझे यूं बताओ कि क्लोरो कौन से नंबर पे आ रहा? क्लोरो पहले नंबर पे आ रहा, तो हम लिखेंगे 1 क्लोरो, लिख दिया। पहले नंबर पे क्लोरो था, हमने लिखा 1 क्लोरो। और बेटे चौथे नंबर पे आ रहा है ये वाला ग्रुप, तो हम लिखेंगे 4। बताओ ये ग्रुप का नाम क्या है? 2 methyl propyl, 2 methyl propyl. देखो इस चीज को समझ लो ध्यान से कि 1 पे क्लोरो क्यों आया। पहले नंबर पे क्लोरो आया, चौथे नंबर पे कौन आया? 2 methyl propyl. और किस पे जुड़े हुए हैं ये सारे? ये सारे जुड़े हुए हैं बेंजीन पे, तो यहाँ लिखूंगा मैं बेंजीन, ये लिख दिया मैंने बेंजीन। पता चल गया ना बेटे कैसे हुआ? ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसे जरा समझना है ध्यान से। और बेटे यदि आप इसमें ध्यान से देखोगे इसे तो आपको पता चलेगा कि ये जो हेलोजन जुड़ा हुआ है ना, हेलोजन, हेलोजन किस पे जुड़ा हुआ है ध्यान से देखियो। ये बेंजीन रिंग को आप क्या कहते हो? Aryl, ARYL, aryl halide. क्या हो जाएगा नाम? एराइल हैलाइड, क्योंकि बेंजीन रिंग वाले हेलोजन को हम कहते हैं एराइल हैलाइड, या फिर आप कहते हो हेलो एरीन। ठीक है बेटे। अच्छा स्क्रीनशॉट लो, आगे के क्वेश्चन करा रहा फिर मैं। ले लिया स्क्रीनशॉट, ठीक है। नंबर 11 देखो बेटे, नंबर 11, नंबर 11 है मेटा क्लोरो CH2 C6H4, फिर CH2 दे रखा है इन्होंने, और CH2 के बाद फिर C है, और C के बाद फिर है CH3 का होल थ्राइस। तो आपको पता है कि इसे देखो ध्यान से, बेंजीन रिंग है, ये बना दी बेंजीन रिंग।
ठीक है बेटे। और इस पे आप नंबरिंग कर दो बेंजीन रिंग पे। बेंजीन रिंग पे नंबरिंग करोगे, जैसे मैं आपको कहूँ कि मेटा पे जुड़ा हुआ है CH2Cl, तो मेटा तो इसे ही तो कहते हैं। चलो इस पे चाहे तो यहाँ लिख के उसे यहाँ जोड़ देना, चाहे इसे यहाँ लिख दो, मतलब ये दोनों, एक तो ग्रुप ये है ये वाला, और एक ग्रुप ये है, ये दो ग्रुप हैं। ये दो ग्रुप एक दूसरे के मेटा पे जुड़े होने चाहिए। यदि आप इसे जोड़ते हो CH2Cl को यहाँ, तो इसका मेटा क्या बैठेगा, ऑर्थो मेटा यहाँ जोड़ दो, या ऑर्थो मेटा यहाँ जोड़ दो। इस वाले को यहाँ जोड़ो, किसे, CH2 है एक तो ये जोड़ दिया CH2। CH2 के बाद क्या है, कार्बन, और कार्बन पे कितने CH3 है, 3। एक CH3 तो ऊपर जुड़ जाएगा, ये जोड़ दिया, एक CH3 इधर जुड़ जाएगा और एक CH3 जुड़ जाएगा नीचे। ऐसे ही तो होगा। मैं इसे यहाँ बना देता और इस पूरे को यहाँ बना देता, जब भी एक दूसरे के मेटा पोजीशन पे ही होते। तो नंबरिंग जब आप करोगे तो Cl वाले से करोगे, 1 2 और 3। और देखो इस पे भी ब्रांच निकल रही है, तो नंबरिंग इस पे यहां से करोगे 1 2 3। अब देखो ध्यान से, ये है क्लोरोमिथाइल, 1 पे तो है क्लोरोमिथाइल, 1 पे कौन है, क्लोरोमिथाइल, और 3 पे कौन है, देखो 3 पे है, ब्रैकेट लगाना पड़ेगा। क्यों लगाना पड़ेगा, क्योंकि 2,2 डाई मिथाइल प्रोपाइल है ये। देखो दो मिथाइल हैं प्रोपाइल के ऊपर, तो हम इसे लिखेंगे 2,2 डाई मिथाइल प्रोपाइल, ब्रैकेट में लिख दिया 2,2 डाई मिथाइल प्रोपाइल। ये सब किसके ऊपर अटैच हैं बेटे, बेंजीन के ऊपर, तो यहाँ लिख दिया मैंने, चलो बेंजीन। ये तो हो गया इसका IUPAC नाम। और बेटे एक बात बताऊं आपको, ये जो है बेंजाइल हैलाइड है। क्या है, बेंजाइल हैलाइड। जब बेंजीन रिंग के ऊपर एक CH2 attach होता है ना, तो इस सारे ग्रुप को बेंजाइल ग्रुप कहते हैं हम। बेंजीन रिंग के ऊपर CH2 है, उस CH2 के ऊपर Cl है, तो इसे कहते हैं बेंजाइल ग्रुप। तो बेंजाइल के ऊपर जुड़ा हुआ है हेलोजन यानी Cl, इसलिए इसे आप बेंजाइल हैलाइड कहोगे। नंबर 12 पे आ जाओ जरा आप, नंबर 12 ये दे रखा ऑर्थो, और ये है ब्रोमीन, और फिर दे रखा इन्होंने C6H4, और फिर दे रखा इन्होंने CH, और CH के ऊपर अटैच है CH3, और इसके ऊपर अटैच है फिर आगे है CH2 और CH3, इस तरह है। तो ये बात इसे देखते ही मुझे पता चल गया कि बेंजीन रिंग तो बनानी है, ये बना दी बेंजीन रिंग।
ठीक है। ऑर्थो पे मैंने Br जोड़ दिया, लो ऑर्थो इसी तो कहते हैं। CH जोड़ना है, ये जोड़ दिया CH, CH3 जोड़ना है, ये जोड़ दिया, इसके ऊपर CH3 इधर जोड़ दूं, ऊपर जोड़ देता है या इधर जोड़ देता है, एक ही बात है। CH2 CH3 ये जोड़ दिया, CH2 CH3। इस पे नंबरिंग इधर को करनी है हमें। इस ग्रुप को देख लो ध्यान से, ये ग्रुप जो है बेटे 1 मिथाइल प्रोपाइल है। देखो 1 पे मिथाइल जुड़ा हुआ किसके, प्रोपाइल। तो नंबरिंग करोगे Br से ही करोगे, 1 2। आप बिल्कुल सबसे पहले ये लिखोगे 1 पे तो है ब्रोमो, 1 ब्रोमो, और 2 पे कौन है, 2 पे है 1 मिथाइल प्रोपाइल, 1 मिथाइल प्रोपाइल, और ये सब किस पे जुड़े हुए हैं, बेंजीन पे। तो यहाँ लिखेंगे हम बेंजीन, बेंजीन पे जुड़े हुए हैं। और बेटे बेंजीन के ऊपर सीधा Br जुड़ा हुआ है डायरेक्ट, तो इसे कहते हैं एराइल। जब सीधा Br या सीधा कोई भी हेलोजन जुड़ा होता है बेंजीन रिंग पे, तो वो होता है एराइल हेलाइड या हेलो एरीन। ये चीज समझाई थी मैंने आपको पहले वीडियो में, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन तो कंप्लीट हो गया, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, अगले क्वेश्चन बताऊंगा फिर। ले लिया बेटे स्क्रीनशॉट, ठीक है। बेटे हमें लिखने हैं IUPAC नाम। अब हमारे पास अभ्यास का दूसरा क्वेश्चन है और इसमें कहा गया है कि दिए गए यौगिकों के IUPAC नाम लिखने हैं। क्या लिखने हैं? IUPAC नाम। देखो पहला यौगिक दे रखा है इन्होंने CH3, ये अभ्यास का दूसरा क्वेश्चन है बेटे एक्सरसाइज का। CH, ये है Cl इसके ऊपर जुड़ा हुआ है, फिर CH है और इसके ऊपर जुड़ा हुआ है Br, और फिर है CH3। ये है बेटे। इन संरचनाओं को सिंपल करके लिख लेना चाहिए हमें। CH3 single bond CH, इसके ऊपर Cl है, फिर सिंगल बॉन्ड CH, इसके ऊपर Br है, फिर सिंगल बॉन्ड CH3। अब आपको नंबरिंग करनी है। देखो यहाँ एक बात बताऊंगा बहुत अच्छी आपको। देखो इधर से तो क्लोरो पड़ रहा दूसरे नंबर पे 1 2, इधर से ब्रोमो पड़ रहा दूसरे नंबर पे। अब बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन आता है कि सर नंबरिंग Cl यानी क्लोरो की तरफ से करनी चाहिए या ब्रोमो की तरफ से, यदि दोनों बराबर पोजीशन पे पड़ते हो। ऐसी स्थिति में आप प्रयोग करोगे ABCD का या अल्फाबेटिकल ऑर्डर का। देखो इधर से ब्रोमो, इधर से क्लोरो, इधर से ये दूसरे नंबर पे, इधर से ये दूसरे नंबर पे। तो अब यूं देखो कि ब्रोमो B से शुरू होता है, क्लोरो C से शुरू होता है, तो आप पहले B को प्राथमिकता दोगे, नंबरिंग इधर से करोगे 1 2 3 4। बताओ समझ में आती है क्या बात आपके? इधर से नंबरिंग करोगे तो इसका नाम हो जाएगा 2 bromo 3 chlorobutane, 2 bromo 3 क्लोरो ब्यूटेन, ये हो गया इसका नाम। ठीक है बेटे। अच्छा, अगला यौगिक देखो जरा। अगला यौगिक है CHF2 CBr ClF, ये है। ये यौगिक है कि CH दे रखा है, इसके ऊपर दो F हैं, एक तो फ्लोरो ये है, एक फ्लोरो ये है। फिर अगला C दे रखा है, इसके ऊपर एक Br है, एक Cl है और एक F है। ये इसकी संरचना बनी। अब आप क्या करोगे, इसके ऊपर तीन ग्रुप हैं, इसके ऊपर दो हैं, नंबरिंग तो ऐसा कर देना 1 2। पहले ब्रोमो लिखना चाहिए, B से शुरू होता है, 1 पे है तो हम लिखेंगे 1 ब्रोमो। फिर लिखना चाहिए क्लोरो, C से शुरू है, क्लोरो भी एक ही है और 1 पे ही है, तो 1 क्लोरो, 1 ब्रोमो 1 क्लोरो। और फ्लोरो है बेटे 3, एक 1 पे है और 2 है 2 पे, तो हम लिखेंगे 1 2 2, क्या लिखेंगे ट्राई, तीन जगह है ना, ट्राई फ्लोरो। और दो कार्बन है तो दो कार्बन को आप क्या लिखोगे, यहां लिख दो नीचे ट्राई फ्लोरो, इसे भी यहीं लिखो बेटे, उधर दूसरे यौगिक कर लेंगे ना। 1 2 2 ट्राई फ्लोरो, दो कार्बन है, एथ और सिंगल बॉन्ड है एन, तो 1 bromo 1 chloro 1 2 2 trifluoro ethane. तीसरे नंबर पे देखो क्या है, Cl फिर CH2 फिर C triple bond C CH2 Br। भाई ये CH2 है, चलो इस पे तो नंबरिंग वो बनाने की जरूरत ही नहीं है, तो सीधा ही हो जाएगा। आपको बताया नंबरिंग इधर से करेंगे हम, 1 2 3 4, 1 पे ब्रोमो है, 4 पे क्लोरो है, तो आप लिखोगे 1 ब्रोमो और 4 पे क्लोरो है। भाई ये और ये दो क्रियात्मक समूह है ना, 1 ब्रोमो 4 क्लोरो, कितने कार्बन आए श्रृंखला में, 4। ब्यूट कौन से नंबर पे ट्रिपल बॉन्ड है, दूसरे में 2, ट्रिपल बॉन्ड को क्या कहते हैं, आइन। तो ये हो गया 1 bromo 4 chloro but 2 yne. अच्छा, इस यौगिक को देखो नंबर 4, ये दे रखा CCl3 का होल थ्राइस CCl। इसका मतलब है कि कार्बन बनाओ और उस पे जो है एक जोड़ो बेटे ये CCl3, एक जोड़ो ये CCl3 और एक जोड़ो ये CCl3 और एक जोड़ो इसके ऊपर Cl, ये वाला। इस कार्बन पे 3 तो ये जुड़े हुए, एक Cl जुड़ा हुआ। नंबरिंग जब आप करोगे तो 1 2 3 ऐसे कर दो, या 1 2 3 ऐसे कर दो, 1 2 3 1 2 3 या 1 2 3 कैसे ही कर दो आप। आपको पता चल रहा है कि इस पे जो है 3 तो ये रे Cl 3 और बेटे एक Cl यो है 4 और 3 है यहाँ। तो इसका मतलब ये है बेटे कि हमारे पास कुल मिला के Cl कितने हैं। Cl इसे तो छोड़ दो, इसे बाद में देखेंगे हम, ये अलग क्रियात्मक समूह है। 3 और 3 6 और 1 7 हैं, तो 7 हैं तो पहले नंबर पे कितने हैं, यहाँ लिख दो इसका नाम 1 1 1, 3 तो पहले नंबर पे है, एक दूसरे नंबर पे है और फिर तीसरे नंबर पे भी 3 है, 3 3 3। और 7 को क्या कहते हैं, 7 को कहते हैं हेप्टा, ये लिख दिया हेप्टा। कौन है ये 7, हेप्टा कौन है, क्लोरो, ये लिख दिया क्लोरो। समझ रहे ना आप। 3 और 1 ये वाला, 3 और 1 4 और 3 7, 7 को कहते हैं हेप्टा, हेप्टा क्लोरो। और दूसरे नंबर पे एक ग्रुप ये है, ये CCl3 को क्या कहेंगे हम, ट्राइक्लोरोमिथाइल, ट्राइक्लोरोमिथाइल, ये भी ग्रुप है एक, ट्राइक्लोरोमिथाइल है ना, एक कार्बन वाला ट्राइक्लोरोमिथाइल। अब बताओ कार्बन कितने श्रृंखला में, 1 2 3, 3 है तो हम कहेंगे प्रोपेन। इस तरह का यौगिक पेपर में पूछ लिया जाता है, बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं ना इसमें कि इसका नाम क्या होगा। अब आ जाओ आज नंबर 5 पे। नंबर 5 पे इन्होंने दिया है CH3C, CH3C और ये दिया पैराक्लोरो C6H4 का होल ट्वाइस और फिर CH है, फिर CH के ऊपर जुड़ा हुआ है Br और फिर जुड़ा हुआ है CH3। इस तरह है बेटे। तो इसकी संरचना बनानी पड़ेगी हमें। सबसे पहले तो हमने बना दिया CH3 लो, और उसके बाद एक कार्बन है, कार्बन के ऊपर जो है पैरा पोजीशन पे Cl है, इस तरह बेंजीन रिंग है। देखो ये पैरा तो ऑर्थो मेटा पैरा, Cl यहीं तो जुड़ेगा और ऐसा ही यहाँ है।
ऑर्थो मेटा पैरा, यही तो जुड़ेगा Cl, इस तरह है, दो है ना ये। उसके बाद क्या है, उसके बाद CH है, CH के ऊपर एक Br है और इसके आगे जुड़ा हुआ है CH3। देखो इस स्ट्रक्चर को ध्यान से क्या है। तो इसमें सबसे पहले तो बात यह है कि आप नंबरिंग इधर से करोगे क्योंकि Br इधर से नजदीक पड़ रहा, 1 2 3 4, बाद में तो ब्यूटेन आ जाएगा, 4 कार्बन वाला एल्केन ब्यूटेन। अब बात आती है कि बेंजीन रिंग पे नंबरिंग कैसे करनी है। तो बेंजीन रिंग पे नंबरिंग वहां से करनी चाहिए जहां पे जुड़ा हुआ हो। जैसे ये 1 है, ये 2 है, ये 3 है और ये 4 है। इसी तरह 1 2 3 4, 4 पे क्लोरो है, बेंजीन रिंग के 4 पे क्या है, क्लोरो। तो सबसे पहले तो यूं बताओ ब्रोमो कहाँ है। ब्रोमो दूसरे नंबर पे हमने लिख दिया 2 ब्रोमो, ये तो दूसरे नंबर पे ब्रोमो आ रहा ना, तो 2 तो हमने लिख दिया ब्रोमो। अब मुझे यूं बताओ बेटे, तीसरे नंबर पे 3 3 बिस, इसके लिए तो बिस यूज करना पड़ेगा ना, बिस डाई नहीं यूज करना है, बिस यूज करना है। क्लोरोफिनाइल है और क्लोरो कौन से नंबर पे, चौथे, 4 क्लोरोफिनाइल। बेंजीन रिंग वाला जो ग्रुप होता है उसे फिनाइल कहते हैं ना, मैंने पहले भी बताया आपको। तो ये हुआ बेटे 2 ब्रोमो 3 3 बिस 4 क्लोरोफिनाइल। अब बताओ मुख्य श्रृंखला में कितने कार्बन हैं, 4। तो 4 कार्बन को आप कहोगे ब्यूट एन। ऐसे ऐसे नाम पेपर में आ जाते हैं, 2 ब्रोमो 3 3 बिस 4 क्लोरोफिनाइल ब्यूटेन। ये हुआ हमारा नंबर 5। अब आ जाओ आप नंबर 6 पे, छठा पार्ट। छठा पार्ट इन्होंने दिया है CH3 का होल थ्राई, फिर उसके बाद कार्बन है, फिर CH है, फिर डबल बॉन्ड है, फिर C है और फिर Cl है और फिर है C6H4I जो है पैरा पोजीशन पे। आई किस पे जुड़ा हुआ, पैरा पोजीशन पे। तो कार्बन पे 3 CH3 बनाओ पहले आप, एक तो ये बन गया, एक ये बन गया और एक ये, ठीक है। उसके बाद ये एक CH है, ये बना दिया, डबल बॉन्ड बना दिया। उसके बाद ये कार्बन है, कार्बन के ऊपर ये क्लोरीन बना दिया। उसके बाद आपको पता है कि ये बेंजीन रिंग, ये क्या है, बेंजीन रिंग, तो इस पे मैंने बना दिया लो बेंजीन रिंग, फिनाइल ही तो कहते हो आप इसे। और इसके यहाँ para position, ortho meta para पे क्या जुड़ा हुआ है, आयोडो।
अब आप नंबरिंग किधर से करोगे, 1 2 3 4, और इस पे कहां से करोगे, 1 2 3 4, 4 आयोडो फिनाइल कहेंगे ना हम इसे, 4 आयोडो फिनाइल। अब देखो एक तो इस पे क्लोरो है, पहले नंबर पे क्लोरो है, ये क्लोरो है पहले नंबर पे, हम लिखेंगे 1 क्लोरो। ठीक है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में हमें चलना होता है। ठीक है, अब एक बात है बेटे, ये जो 4 आयोडोफिनाइल है ये भी तो पहले ही नंबर पे है, तो आप लिखोगे यहाँ 1 4 आयोडो फिनाइल, ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब कौन आए तीसरे नंबर पे, 2 मिथाइल, यहां लिख दूं 3 3 डाई मिथाइल, तीसरे नंबर पे 2 मिथाइल और मुख्य श्रृंखला में 4 कार्बन ब्यूटेन। तो ये हुआ इसका नाम 1 क्लोरो 1 और ब्रैकेट में 4 आयोडोफिनाइल 3 3 डाई मिथाइल ब्यूटेन। ठीक है, अब इसमें एक चीज ध्यान रखनी है आपको, एक चीज ये ध्यान रखनी है, हमने क्लोरो क्यों लिखा पहले, क्योंकि सी पहले आता है, सी के बाद यहाँ आता है आई, आयोडोफिनाइल आई से शुरू हो रहा है ना, कभी आप फिनाइल सोच लो, आयोडोफिनाइल सोचना है, इसलिए हमने इसे आई को दूसरे, भाई A B C D E F G H I J K L M, M देखो मिथाइल बाद में आया है, तो इसलिए पहले इसे फिर इसे और फिर इसे लिखा है। इस सीक्वेंस को हम ध्यान रखेंगे, इस क्रम को ध्यान रखेंगे हम। ठीक है बेटे, ये वाला क्वेश्चन भी पूरा हो गया। आप स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, अगले क्वेश्चन कराऊंगा फिर मैं। ले लिया बेटे स्क्रीनशॉट? ठीक है। देखो बेटे, अभ्यास का तीसरा क्वेश्चन देखेंगे, ध्यान से देखियो। इन्होंने कहा है निम्नलिखित, ध्यान से समझेंगे सब, निम्नलिखित कार्बनिक, कार्बनिक माने ऑर्गेनिक, हैलोजन यौगिकों की संरचनाएं बनाइए। तो संरचनाएं ये हमारे से पूछ रहे हैं कि संरचना बनाओ। नंबर 1, सबसे पहले इन्होंने दिया है 2 chloro 3 methyl pentane, 2 chloro 3 methyl पेंटेन। पेंटेन माने 5 कार्बन, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 2 क्लोरो, ये जोड़ दिया 2 क्लोरो, 3 मिथाइल, ये जोड़ दिया 3 मिथाइल। पेंटेन माने कितने कार्बन? 5 कार्बन। तो ये हाइड्रोजन पूरे कर दो आप, 3 1 1 2 3, बन गया। लो पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन तो हो गया। दूसरे में देखो क्या कहा इन्होंने, दूसरे में कहा पैरा ब्रोमो क्लोरोबेंजीन, दूसरे में कहा है para bromo chlorobenzene, para bromo chlorobenzene, ठीक है बेटे। तो बेटे पैरा ब्रोमो क्लोरोबेंजीन यानी बेंजीन बनानी है, ये बना दी बेंजीन, और क्लोरोबेंजीन है ये बना दिया क्लोरो, और para position ortho meta para, इस पे जो है ब्रोमीन जोड़ना है, ये बन गया पैरा ब्रोमो क्लोरोबेंजीन, ये बॉन्ड बना लेना है यहाँ एक। उसके बाद नंबर 3 पे इन्होंने दिया है 1 chloro 4 ethyl cyclohexane, 1 chloro 4 ethyl cyclohexane. तो बेटे साइक्लोहेक्सेन का मतलब बेंजीन तो बनानी नहीं है, सिर्फ एक बेंजीन जैसी स्ट्रक्चर बनानी है। 1 क्लोरो, नंबरिंग कर दोगे 1 2 3 4 5 6, 1 क्लोरो, लो यहाँ तो क्लोरो हो गया, 4 इथाइल, चौथे नंबर पे इथाइल जोड़ दो, बन गया 1 क्लोरो 4 इथाइल साइक्लोहेक्सेन। अब आ जाओ आप नंबर 4 पे। नंबर 4 है बेटे 2 2 chlorophenyl 1 iodo octane. Octane से पता चल गया 8 कार्बन बनेंगे, 8 कार्बन बना लो आप, 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5 6 7 8, नंबरिंग कर दो, 1 2 3 4 5 6 7 8। इन्होंने कहा दूसरे नंबर पे है 2 क्लोरोफिनाइल, दूसरे नंबर पे फिनाइल है, और यही तो 1 2 3 4, यही तो बैठेगा 2, 2 क्लोरो ही आ जाएगा। 2 क्लोरोफिनाइल पता है ना आपको, यहीं से ही नंबरिंग होती है जब कोई बेंजीन रिंग जुड़ा हो किसी दूसरी श्रृंखला से, तो दूसरे नंबर पे क्लोरो रख दिया हमने, 2 क्लोरोफिनाइल, Cl है ये Cl, 2 chlorophenyl 1 iodo, पहले नंबर पे आयोडो जोड़ना है, यहाँ आई जोड़ दो आप, ऑक्टेन। बस बाकी तो हाइड्रोजन पूरे करने हैं। यहाँ 2 जुड़ेंगे, यहाँ 1 जुड़ेगा, यहाँ 2, यहाँ 2, यहाँ 2 और लास्ट वाले पे 3। ये हो गया आपका नंबर 4। अब नंबर 5 2 ब्रोमोब्यूटेन। नंबर 5 पे इन्होंने दिया है 2 ब्रोमो ब्यूटेन। ब्यूटेन से पता चला है 4 कार्बन बनेंगे, 1 2 3 4, 1 2 3 4। दूसरे पे क्या जोड़ना है, ब्रोमो, ये जोड़ दिया ब्रोमो। बस हाइड्रोजन पूरे करो आप, यहाँ 3, यहाँ 1, यहाँ 2 और यहाँ 3। ठीक है बेटे, इस तरीके से आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए। नंबर 6 पे दिया है 4 tertiary butyl 3 iodoheptane, 4 tertiary butyl 3 iodo heptane. Heptane माने कितने कार्बन, 7, 1 2 3 4 5 6 7। नंबरिंग कर देनी चाहिए हल्की सी, जिससे आप कोई गलती ना करो। 4 पे तो टेट्रा ब्यूटाइल है, सॉरी टेट्रा नहीं टर्सरी ब्यूटाइल। देखो टर्सरी ब्यूटाइल ऐसा ही तो होता है बेटे, टर्सरी ब्यूटाइल। हाइड्रोजन पूरे करवा दो आप, हो गए हाइड्रोजन पूरे। 3 पे है आयोडो लो और हेप्टेन, बस और तो कुछ भी नहीं है। हाइड्रोजन पूरे करो आप, 3 2 1 1 2 2 और यहाँ जुड़ेंगे 3। नीचे लिख दिया मैंने, कभी वहां से कट जाए उधर से आपको चमके ना। नंबर 7 पे दे रखा है इन्होंने 1 ब्रोमो 4 सेकेंडरी ब्यूटाइल, यहाँ लिख दूं नंबर 7। 1 तो ब्रोमो है, 1 bromo 4 secondary butyl, 4 secondary, secondary को द्वितीयक कह सकते हो ना आप, 2 methyl benzene, 2 methyl benzene ये है। बेंजीन है तो बेंजीन तो बनाना ही पड़ेगा, ये बना दिया हमने बेंजीन। ठीक है, नंबरिंग दे दो 1 2 3 4 5 6, हल्की सी नंबरिंग दे देनी चाहिए। 1 ब्रोमो, पहले पे तो ब्रोमो है, 4 सेकेंडरी ब्यूटाइल, 4 पे है सेकेंडरी ब्यूटाइल, बना दोगे सेकेंडरी ब्यूटाइल, बहुत आसान है। देखो सेकेंडरी ब्यूटाइल बना दिया मैंने, आप देख सकते हो कार्बन सेकेंडरी है।
Secondary butyl. फिर क्या कहा इन्होंने, 2 मिथाइल, दूसरे पे मिथाइल है, बेंजीन बन गया स्ट्रक्चर लो। ठीक है बेटे, एक दे रखा है इन्होंने 1,4 डाई ब्रोमो ब्यूट 2 ईन, कहाँ लिखूं इसे, है कहीं जगह, नंबर 7, नंबर 8, नंबर 8, चलो रहने दो आप, स्क्रीनशॉट लो, आगे करा रहा हूं मैं, स्क्रीनशॉट लो बेटे, ले लिया स्क्रीनशॉट, ठीक है। नंबर 8 पे है बेटे 1,4 di bromo but 2 ene, 1,4 di bromo but 2 ene, but माने कितने हैं, 4 कार्बन, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1,4 डाई ब्रोमो, एक तो ब्रोमीन यहाँ जुड़ना है, एक यहाँ जुड़ना है, और ब्यूट 2 इन दूसरे नंबर पे लगना है डबल बॉन्ड। हाइड्रोजन पूरे कर दो, 2 1 1 2, बन गया यौगिक। अब आ जाओ आप अभ्यास के छठे क्वेश्चन पे आ जाओ। मैं लिख रहा हूं अभ्यास का क्वेश्चन नंबर 6। इसमें कहा है C4H9Br, C4H9Br सूत्र वाले यौगिक के सभी समावयवी लिखिए। सूत्र वाले यौगिक के सभी समावयवी लिखिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन पेपर में आते हैं और बच्चे इन क्वेश्चंस में हो जाते हैं बहुत ज्यादा कंफ्यूज, डरते हैं बहुत इन क्वेश्चन को सॉल्व करने में। आप सिर्फ यूं देख लो कार्बन कितने हैं, 4 कार्बन है ना, तो 4 कार्बन है तो 1 2 3 4, एक तो ऐसा बना देंगे हम, 1 2 3 4, दूसरा भी ऐसा ही बना देंगे, एक बना देंगे हम 1 2 3 4 ऐसा आइसो जैसा, और एक बना देंगे हम 1 2 3 4 ऐसा। अब देखते रहिए ध्यान से जरा बिल्कुल। देखो मैं BR ही तो जोड़ना है इसमें, तो मैंने BR जोड़ दिया यहाँ, ये जोड़ दिया BR पहले नंबर पे, इसमें BR जोड़ दिया मैंने यहाँ दूसरे नंबर पे, इसमें BR मैंने जोड़ दिया यहाँ पहले नंबर पे ही, और इसमें BR जोड़ दिया यहाँ। लो अब हाइड्रोजन तो पूरे कर ही दोगे आप, बस आपको हाइड्रोजन पूरे करने हैं।
ये हो गया 3 2 2 और 2, यहाँ 3 2 1 और 3, यहाँ 3, यहाँ 1, यहाँ 2 और यहाँ 3। पता है ना आपको, हाइड्रोजन तो पूरे करने आते हैं आपको संयोजकता। ये हो गया। अब बात आई कि सर इसका नाम बताना है या नहीं, बिल्कुल बता सकते हो आप नाम। देखो पहले नंबर पे ब्रोमो आ रहा ब्यूटेन के, तो इसका नाम हो जाएगा 1 ब्रोमो ब्यूटेन, ये इसका नाम है 1 ब्रोमो ब्यूटेन। ये दूसरे नंबर पे ब्रोमो आ रहा 1 2 3 4, दूसरे पे ही तो आ रहा ब्रोमो, तो इसका नाम आप बता सकते हो 2 ब्रोमो ब्यूटेन, ये इसका नाम हो गया। अब देखो इसे नंबरिंग करोगे आप 1 2 3, जिस तरह इस पे करी 1 2 3 4 और 1 2 3 4, तो इस पे जब नंबरिंग करोगे तो 1 ब्रोमो 2 मिथाइल प्रोपेन, इसका नाम हो जाएगा 1 ब्रोमो 2 मिथाइल प्रोपेन, यही तो होगा बेटे। और इसे देखना जरा, नंबरिंग करोगे 1 2 3, 2 bromo 2 methyl propane, 2 bromo 2 methyl propane. तो कितने बने ये समावयवी? 1 2 3 और 4। कितने बने बेटे? 4 ही तो बने। अच्छा एक क्वेश्चन और देख लो आप, ये मेरे ध्यान नहीं आया था, अब आया मेरे सामने। पाठ्य निहित का तीसरा क्वेश्चन यहाँ लिख रहा हूं मैं, देखेंगे आएगा या नहीं। पाठ्य निहित का तीसरा क्वेश्चन है, प्रोपेन के डाई हेलोजन की संरचना लिखिए। प्रोपेन के डाई हेलोजन, प्रोपेन के डाई हेलोजन HALOGEN की संरचना लिखिए। तो हमें बतानी बेटे प्रोपेन के डाई हेलोजन, यहाँ लिख रहे हैं हम उत्तर। सबसे पहली बात यह आती है कि प्रोपेन में कितने कार्बन हैं। बेटे प्रोपेन में कार्बन कितने हैं? 3 है ना, तो 3 कार्बन बनाना हमें, 1 2 3, 1 2 3। भाई दो तो इस तरीके की संरचनाएं मैं आपको बना के दिखा दूंगा। और बेटे चलो अच्छा एक काम करो, इसके अलावा तो कुछ हो ही नहीं सकता हुआ।
इसी में ही देखते हैं व्यवस्था करके। दूसरे कलर की चौक ले रहा हूं मैं, दूसरी चौक डाई हेलोजन है तो आप एक काम करो, एक Br यहाँ जोड़ दो, एक Br यहाँ जोड़ दो, पहले और आखिरी पे, पहले और दूसरे पे जोड़ दिया। देखो यह व्यवस्था समझ में आई क्या? पहले और आखिरी पे जोड़ दिया, पहले दूसरे पे जोड़ दिया। क्या दोनों हम पहले पे जोड़ सकते हैं कि एक Br यहाँ जोड़ दिया और एक यहाँ जोड़ दिया? ऐसा भी तो हो सकता है। और क्या ऐसा हो सकता है कि दोनों Br आप बीच वाले पे जोड़ दो, इस पे यानी दूसरे पे एक Br यहाँ जोड़ दिया, एक Br ये बन गए आपके यौगिक सारे। डाई हेलोजन है, हाइड्रोजन पूरे कर दो आप, हाइड्रोजन पूरे करो भाई, एक और दो, दो चाहिए इसे, इसे भी दो चाहिए और इसे भी दो ही हाइड्रोजन चाहिए, इसे दो हाइड्रोजन चाहिए, इसे एक चाहिए और इसे तीन चाहिए, इसे एक दो तीन, एक चाहिए, दो और तीन, इसे तीन, इसके तो चार पूरे हो गए, इसे तीन। अब यदि कोई कहता है जी आप नाम बताओ, इनके नाम तो बता ही दोगे आप। 1 2 3 1 3 di bromo propane, 1 3 di bromo propane है तो सारे प्रोपेन ही। इसमें देखिए जरा 1 2, ये तो 1 2 3 करा हमने, इसमें क्या हो जाएगा 1 2 di bromo propane, 1 2 di bromo propane, ऐसे ही तो होगा बेटे। इसे देखो जरा 1 2 3 1 1 di bromo propane, 1 1 di bromo propane. अच्छा इसे देखना जरा 1 2 3 2 2 डाई ब्रोमो, ये हो जाएगा 2 2 डाई ब्रोमो प्रोपेन। इस तरीके से आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए बेटे। अच्छा हमारे देश के प्यारे प्यारे बच्चे जल्दी से स्क्रीनशॉट लेंगे। ले लिया बेटे स्क्रीनशॉट? ठीक है। तो बेटे मुझे उम्मीद है कि IUPAC नाम एल्काइल हैलाइड्स के या haloalkanes के और सामान्य नाम, ये दोनों आपके समझ में आए होंगे। और यदि इन क्वेश्चंस को आप करके जाते हो तो आपका IUPAC नाम का क्वेश्चन नहीं छूटेगा इस तरह का। ठीक है बेटे, बस मैं बार बार कहता हूं कि आपको प्लेलिस्ट के अनुसार पढ़ना चाहिए, एक निश्चित क्रम में पढ़ोगे तो बहुत मजा आएगा। और यदि किसी निश्चित क्रम में ना पढ़ के रैंडमली पढ़ोगे, कहीं से भी किसी भी वीडियो को देख लोगे तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी आपको। ठीक है बेटे, तो thank you very much for watching this video. Okay, bye.